Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम एक नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं, class 9th economics का चैप्टर, जो कि आपका लास्ट चैप्टर है। कौन सा है class 9th economics chapter? Food security in India. ठीक है, food security in India topic, अगर आप चैप्टर का नाम देखोगे तो इसे देख के आपको क्या समझ में आया कि किसी ना किसी प्रकार की सिक्योरिटी की बात कर रहे हैं। सिक्योरिटी क्या होता है? इन जनरल अगर हम सिक्योरिटी वर्ड की बात करें तो आपको प्रोटेक्शन देना। अब सिक्योरिटी के आगे क्या प्रीफिक्स लग गया यहाँ पे? Food security, मतलब आपके खाने को प्रोटेक्शन देना। तो क्या होता है, मैं आपको बताता हूँ food security में क्या होता है। ठीक है, तो आपके खाने को, आपकी प्लेट को बीच में रखा जाता है, चारों तरफ से सोल्जर्स खड़े होते हैं और वो आपको लेके जाते हैं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। ठीक है, food security in india क्या है? सिंपल सा कंसेप्ट है कि हम हमारी जनता के लिए खाना इंश्योर कर ले कि हाँ एक सफिशिएंट अमाउंट में फूड अवेलेबल है। ठीक है, हाँ एक मिनट, अब मैंने अवेलेबल कहा तो सिर्फ अवेलेबिलिटी ही food security को इंश्योर नहीं करती है। बहुत अच्छा चैप्टर है, काफी सारी नई चीजें आपको जानने को मिलेगी। ठीक है, अलग-अलग डायमेंशंस देखने को मिलेंगे, क्या देश में है सिस्टम वो भी देखने को मिलेगा, इन जनरल food security से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स को भी समझने को मिलेगा। तो बिलीव मी, मजा आने वाला है इस पूरे चैप्टर में। ठीक है, तो थीम ऑफ the chapter अगर हम देखें तो food security in india, तो हम हर डायमेंशन पे इसको समझेंगे। What is food security, why food security, for whom, ठीक है, who, who are food insecure, ये सारे ऐसे टॉपिक्स आने वाले हैं। एंड how food security कैसे इंश्योर की जाती है। तो अगर आप देखोगे चैप्टर, मैंने आपको एक ब्रॉड आउटलाइन दिया, अभी हम ये भी डिस्कस करेंगे what we are going to discuss in this chapter. तो ये जो ब्रॉड आउटलाइन है ये किस बारे में बताती है आपको? ये बताती है what are the multi dimensions. ठीक है, मल्टी डायमेंशंस food security से जुड़े हुए कौन कौन से अलग अलग डायमेंशंस हैं जो food security को एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बनाते हैं। तो कौन कौन से इंपॉर्टेंट टॉपिक्स है वो मैंने आपको बता दिए। Food security से जुड़े हुए ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं और इसी चैप्टर, इसी थीम के अराउंड क्या करता है, पूरा का पूरा चैप्टर रिवॉल्व करता है। इन्हीं सारी चीजों को हम पूरे चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, food security और food security से रिलेटेड इश्यूज को, चैप्टर्स को। ठीक है, what we are going to study in this chapter. ठीक है, तो हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे what is food security, what food security क्या है, अफोर्डेबिलिटी, एक्सेसिबिलिटी, ठीक है, अवेलेबिलिटी, तो जो तीन डायमेंशन है इंपॉर्टेंट जिसपे क्वेश्चन बन के आता है उन, उन इश्यूज को डिस्कस करेंगे। वाई food security, जरूरत क्यों है food security की, बिना food security के काम भी तो चल सकता है। ठीक है, इतना प्रोड्यूस होता है तो बचा के रखने की क्या जरूरत है, क्यों इंश्योर करने की जरूरत है, तो हम उस डायमेंशन पे भी चीजों को पढ़ेंगे। What is food security, why food security, दोनों इशू को समझेंगे। ठीक है, अब who are food insecure, हम किसके लिए खाना बचाएं, ठीक है, या फिर क्या खाना बचाएं इन the sense, अगर आप इस टॉपिक पे आप बहुत ज्यादा नैरो हो जाते हो तो हम खाना बचाना छोड़ के हम food security को इंश्योर करें ही क्यों, किसके लिए करें, who are food insecure, तो ये भी देखेंगे हम। फिर food security in India, India में क्या प्रोग्राम, क्या पॉलिसीज हैं, किस तरह से, अगर आपको ध्यान हो तो पिछले चैप्टर में मैंने आपको एक टॉपिक बताया था, क्या, अंत्योदय अन्न योजना, उसे हमने छोड़ा था, उस, उस पॉलिसी को जो टारगेटेड एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम थे, तो उस पॉलिसी को भी हम यहाँ डिस्कस करेंगे। ठीक है, food security in India, what is buffer stock, तो food security in india जो है तो वो इन्हीं सारी चीजों पर डील करती है। बफर स्टॉक क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है, राशन शॉप्स वगैरह जो होती है, तो इन सारे इश्यूज को हम क्या करने वाले हैं, कॉम्प्रिहेंसिवली इस चैप्टर में डिस्कस करने वाले हैं और इसका करंट स्टेटस भी देखेंगे। हाँ, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है क्या, कैसे काम करता है, एट प्रेजेंट क्या सिचुएशन है, कैसे चल रही है चीजें, तो उन सारी चीजों को क्या करने वाले हैं हम डिस्कस करने वाले हैं इसी चैप्टर में। अब role of cooperatives in food security एक इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि food Security के लिए गवर्नमेंट तो काम करती ही करती है, लेकिन गवर्नमेंट के अलावा कोऑपरेटिव्स भी एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर सकते हैं Food Security को इंश्योर करने के लिए। तो role of cooperatives in food security, food security ensure करने में कोऑपरेटिव्स का क्या रोल है, this is also the topic which you are going to discuss in this chapter. I hope आपको एक ब्रॉड लाइन, एक ब्रॉड लाइन समझ में आ गई होगी, एक आउटलाइन समझ में आ गई होगी कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, what is this chapter all about. इस सारी चीजों को हमने इस वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया है। अब नेक्स्ट वीडियो लेक्चर से हम यहां से कंटिन्यू करेंगे what is food security, food security क्या है, इस इशू को हम नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो में हम एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ने वाले हैं जो है व्हाट इज food Security. पिछले वीडियो में मैंने आपको एक बेसिक इंट्रोडक्शन दिया था, जो नया चैप्टर हमने स्टार्ट किया है, जो लास्ट चैप्टर है आपकी इकोनॉमिक्स का, food security in india. ठीक है, तो food security in india एक ब्रॉड हेडिंग हो गई है। अब इसमें हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं वो मैंने आपको बताया पिछले वीडियो में। अब स्टार्ट करते हैं हम हमारे पहले टॉपिक से, जो है what is food security. Food security आखिर होता क्या है, क्या चीज है Food Security, उस चीज को हम क्या करने वाले हैं इस पूरे वीडियो लेक्चर में डिस्कस करेंगे। अब देखिए, food security means something more than getting two square meals. सिर्फ दो वक्त का खाना मिल जाए इसका मतलब ये नहीं कि आप फूड सिक्योर हो, या फिर कह सकते हैं कि आपकी कंट्री ने, अ, पूरी तरह से ये इंश्योर कर लिया कि हाँ आपके देश में सफिशिएंट अमाउंट में फूड अवेलेबल है। नहीं, सिर्फ दो वक्त का खाना ही Food Security नहीं होते। जैसे हमने पॉवर्टी चैलेंज वाले चैप्टर में पढ़ा था, समझा था क्या कि, अ, पॉवर्टी लाइन, हमारी जो पॉवर्टी की डेफिनेशन है वो क्या है, वो minimum, minimum level of subsistence का मतलब ये नहीं होता है कि आप मिनिमम लेवल ऑफ सबसिस्टेंस पा रहे हो तो आप बहुत लग्जरियस लाइफ जी रहे हो। ठीक है, उसी तरह से सिर्फ दो वक्त का खाना मिल जाने से ये इंश्योर नहीं हो जाता है कि आप फूड सिक्योर हो। आज दो वक्त का मिल रहा है, मान लो कल को सिचुएशंस बदल जाती है, ठीक है, सारी कंडीशंस आपके फेवर में नहीं होती है, तो आपको दो वक्त का खाना भी नहीं मिलेगा फिर तो। तो उस सेंस में क्या है कि Food Security एक ब्रॉड डायमेंशन है, एक ब्रॉड इशू है which is needed to be debated and discussed. ठीक, तो अब food security has following dimensions. अब देखो, जब दो वक्त का खाना मिल जाना ही सिर्फ Food Security का, आ, कह सकते हैं कि पूरा डायमेंशन नहीं होता है, तो Food Security का एक ब्रॉड कंसेप्ट है। अब उस ब्रॉड कंसेप्ट को समझने के लिए हमें उसके इन डेप्थ तक जाना होगा। तो food security has following dimensions, there are these dimensions about food security. तो food security depends on these dimensions, this pillars. ठीक है, ये पिलर्स पे Food Security डिपेंड करता है। कौन-कौन से ये पिलर देखिए, अवेलेबिलिटी, एसेसिबिलिटी और अफोर्डेबिलिटी। इन चीजों पे विशेष ध्यान देना है आपको कि Food Security जो है तो तीन पिलर्स पे डिपेंड करता है, अवेलेबिलिटी, असेसिबिलिटी और अफोर्डेबिलिटी। अब अवेलेबिलिटी क्या, एसेसिबिलिटी क्या, अफोर्डेबिलिटी क्या, ये समझना, क्योंकि इसमें क्वेश्चन बनता है what is food security, explain the three dimensions of food security, इस तरह से डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा आपको। अब explain the three dimension of food security आएगा तो आपको तीनों डायमेंशन पता होना चाहिए। पहला अवेलेबिलिटी, सुनते से समझ में आ गया होगा कि सभी के पास में खाना अवेलेबल हो, ठीक है। Production of sufficient food, food grains या फिर फूड विद इन द कंट्री। मतलब पहली चीज तो यह है कि आपकी कंट्री फूड सिक्योर जब होगी जब आपके पास में सफिशिएंट प्रोडक्शन हो रहा हो, खाना है मतलब आप फूड सिक्योर हो, ठीक है। तो पहला डायमेंशन क्या है, production of sufficient food within the country. Imports, imports and previous year stock. तो अब ये खाना आएगा कहां से, ऊपर से बारिश नहीं होती खाने की, बारिश पानी की ही होगी। तो पहली चीज तो क्या है कि आपके कंट्री में अवेलेबल या फिर सफिशिएंट प्रोडक्शन हो, तो या तो वो खुद प्रोड्यूस करो आप, या फिर इंपोर्ट करवा लो, दूसरे देशों से बुला लो। पिछले साल प्रोड्यूस हुआ तो हमने उसे स्टोर करके रख लिया वेयर हाउस में। तो ये सारा, ये सारे इश्यूज कवर होते हैं अवेलेबिलिटी के अंदर। मतलब इन शॉर्ट अगर समझे तो फूड सिक्योरिटी का जो पहला डायमेंशन, पहला पिलर है, it says that there should be sufficient production and availability of food grains in your country, ठीक है। अगला डायमेंशन, अगला इशू क्या है, एसेसिबिलिटी। एसेसिबिलिटी होता है food is within the reach of every person. अब हर इंसान की पहुंच में भी होना चाहिए। पहुंच में कैसे होना चाहिए? पहुंच में ऐसा नहीं कि आपके हाथ तक, हाथ की पकड़ में आ जाए खाना। पहुंच इन द सेंस समझो, मान लो क्या है, ये हमारा पूरा कंट्री है, ठीक है। अब हमारी कंट्री में ये जो पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश वाले एरिया है, तो यहां पे तो खूब प्रोडक्शन हो रहा है, तो अवेलेबिलिटी बहुत ज्यादा है। लेकिन मान लो कोई ड्राई रीजन है, जैसे हम कह ले छत्तीसगढ़ वगैरह, राजस्थान हो गया, तो अब क्या हो रहा है कि यहां पे खाना तो हमारी कंट्री में इतना है कि हम पूरे अमेरिका को बिठा के खिला दें, लेकिन एसेसिबिलिटी की अगर बात की जाए तो उड़ीसा के लोगों तक खाना पहुंच ही नहीं पा रहा है। Food is within the reach of every person. दूसरा पिलर जो ये बोलता है कि एसेसिबिलिटी मतलब हर इंसान की एसेस होना चाहिए वहां तक, हर इंसान की पहुंच होना चाहिए, ठीक है। हर इंसान की पहुंच कब होगी? हर इंसान की पहुंच जब होगी जब उसके पास में क्या होगा, एक कह सकते हैं ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम हो, एक ऐसा मैकेनिज्म हो कि गवर्नमेंट खुद खाना पहुंचाए, ठीक है। तो दूसरा डायमेंशन ये होता है कि आपके पास खाना हो और वो खाना हर इंसान की पहुंच तक हो, हर इंसान की पहुंच खाने तक हो, दोनों चीजें हैं। अब तीसरा डायमेंशन बोलता है अफोर्डेबिलिटी। अफोर्डेबिलिटी क्या होती है? अफोर्डेबिलिटी सिंपल सी चीज ये समझाती है कि खाना जो है तो खाना है भी और हर इंसान पहुंच भी सकता है, लेकिन वो पहुंच में भी पहुंच भी सकता है। उसके बाद तीसरी चीज ये बोलती है कि वो खरीद भी सके। जैसे एग्जांपल देखते हैं, एग्जांपल क्या देखते हैं, ग्लास लगा हुआ है, ठीक है, एक मतलब एक शोरूम है तो उसमें ग्लास है, पीछे की तरफ क्या है, पीछे की तरफ खाना है, अवेलेबल है, ठीक है, एसेसेबल है। एक बच्चा है, भूखा है, वो जाता है रोड पे से देख लेता है कि यार खाना बस मेरे से एक फीट दूर ही है, ठीक है, एक फुट दूर ही रखा है खाना तो उसे दिख भी रहा है खाना, उसकी पहुंच भी है वहां तक, एसेसिबिलिटी भी है, ठीक है, खाना उस तक पहुंच गया, वो खाने तक, दोनों आमने सामने है। लेकिन अफोर्डेबिलिटी की अगर बात की जाए, लेकिन वो खाना जो है तो जिस आ, कह सकते हैं कि जहां पे भी जो आउटलेट है तो उस आउटलेट में खाना जहां रखा बहुत महंगा है, ठीक है ना, and the boy is not able to afford that food, ठीक है। तो अफोर्डेबिलिटी क्या है यहाँ पे, अफोर्डेबिलिटी जीरो हो गई, मतलब he is not able to afford that food. तो उस सेंस में क्या है कि तीनों डायमेंशन पे ध्यान दिया जाए, ठीक है, अवेलेबिलिटी भी हो खाने की, खाने की एसेसिबिलिटी भी हो कि मतलब हाँ लोगों की पहुंच में भी है खाना, खाने तक लोग पहुंच गए, लोग तक खाना पहुंच गया। और तीसरी चीज जो है, everyone have the enough money, everyone should have, ठीक है, everyone should have the enough money to buy sufficient safe and nutritious food according to their diet, ठीक है। तीसरा डायमेंशन ये बोलता है कि हर इंसान उस पोजीशन में भी रहे कि वो खरीद सके, और खरीदने में सिर्फ ऐसा नहीं कि सिर्फ आटा आटा खरीद लिया, एक पूरा कंप्लीट फूड होना चाहिए, सफिशिएंट सेफ एंड न्यूट्रिशियस, ठीक है, सिर्फ पेट ही ना भरे वो, ठीक है। Food security means something more than getting two square meal, सिर्फ पेट नहीं भरना है वहां पे, उसे न्यूट्रिशियस फूड भी मिले। तो ये food security का क्या है, पूरा डायमेंशन है, तीन पिलर्स है जो food security के हैं। तो food security is ensured in country only if enough food is available for all the person, all persons have the capacity to buy food of acceptable. देखो अब यहाँ पे तीनों समझना चलना, food security ensured in the country only if enough food is available, तो अवेलेबिलिटी वाला डायमेंशन हो गया, available to all the persons, all persons have the capacity to buy the food, capacity to buy the food में अफोर्डेबिलिटी और दोनों पॉइंट्स एक साथ आ जाते हैं, of acceptable quality and there is no barrier on access to food, ठीक है, एसेसिबिलिटी भी आ गया। तो इन तीनों डेफिनेशंस को, इन तीनों डायमेंशंस को कवर करते हुए डेफिनेशन हमने फ्रेम करी है, ठीक है। And this is the answer for your question, what is food security, what are the three dimensions of food security. I hope तीनों के आप एक्सप्लेनेशन क्लियर हुए, तीनों आप समझ पाए पॉइंट्स। अब Next Video में हम देखेंगे कि food security की जरूरत क्यों है, क्या है food security वो तो समझ लिया, अब वाई food security, इस चीज को हम Next Video लेक्चर में डिस्कस करने वाले हैं। I hope content यहां तक क्लियर है, कंसेप्ट्स क्लियर हैं, किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask them in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे why food security, food security की हमें क्यों जरूरत है, इस चीज को हम इस वीडियो लेक्चर में पढ़ने वाले हैं। देखिए पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में बताया था कि what is food security. तीन डायमेंशन पे food security को हम इंश्योर करते हैं। कौन कौन से तीन डायमेंशन है वो? तो अवेलेबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी, एसेसिबिलिटी। इस चीज को हमने पिछले वीडियो लेक्चर में देखा, समझा, जाना, ठीक है। अभी इस वीडियो लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, अब हम देखेंगे कि हमें food security की जरूरत क्यों है। मैंने आपको बता दिया food security है क्या चीज, ठीक है, मतलब हम इंश्योर कर रहे हैं खाना हो, सबके पास हो और सब खरीद सके, लेकिन ऐसा इंश्योर करना क्यों, ठीक है, क्यों जरूरी है, उस चीज को समझने वाले, वाई food security. तो देखो, population require food for survival, दिखती बात है हम घास फूस नहीं खाएंगे, ठीक है, हमें क्या चाहिए रहेगा, हमें खाना चाहिए रहेगा। अब खाना चाहिए तो खाना कहां से आएगा, ऊपर से भगवान देने आएंगे? नहीं, हमें खुद अपना फूड ग्रेन्स को कल्टीवेट करना होगा। चलो मान लिया कल्टीवेट करना होगा, लेकिन क्या हर इंसान कल्टीवेट कर सकता है और हर एरिया में कल्टीवेट किया जा सकता है? नहीं। तो वहां पे हमें किसी ना किसी तरह से एक पैरिटी बनाना होगी, एक बैलेंस बनाना होगा कि सभी को खाना मिले, ठीक है, सभी जगह तक खाना मिले, सब खरीद सकें, ये सारी चीजें देखना होगी, ठीक। तो बट अब देखो क्या होता है, यहाँ पे एक चीज समझना बहुत इंपॉर्टेंट है, हर इंसान को खाना चाहिए रहता है, लेकिन हर इंसान खाना खरीद नहीं सकता। हम अधिकतर क्या देखते हैं कि जो पुअरेस्ट ऑफ द पुअर रहते हैं तो they are food insecure. Generally ऐसा माना जाता है जो बहुत गरीब है तो वो खाना नहीं खरीद पा रहा है, इस कारण से वो फूड इनसिक्योर है। लेकिन जरूरी नहीं कि हमेशा सिर्फ गरीब ही फूड इनसिक्योर हो, कभी-कभी वेल ऑफ फैमिली के लोग या फिर कह सकते हैं कि जो पॉवर्टी लाइन से अबव हैं वो लोग भी फूड इनसिक्योर हो जाते हैं। अब मैंने हो जाते हैं पे जोर क्यों दिया, क्योंकि देखो कभी-कभी क्या होता है, सिचुएशन नॉर्मल है जब तो आपको कह सकते हैं कि majority of the population is food secure, ठीक है, सिचुएशन नॉर्मल है, काफी लोगों को खाना मिल रहा है। लेकिन जब सिचुएशन आउट ऑफ कंट्रोल जाने लगती है, मान लो क्या होता है, फ्लड आ जाती है बहुत ज्यादा, तो अच्छे इंसान, अच्छे इंसान इन द सेंस जो वेल ऑफ फैमिली के लोग हैं, जो पॉवर्टी लाइन से ऊपर हैं, उन्हें भी कभी-कभी धक्का सहना पड़ता है, उन्हें भी ये सहन करना पड़ता है कि मतलब कह सकते हैं फाइनेंशियल लॉसेस बियर करना पड़ते हैं, जिसके चलते अब वो भी खाने को इंश्योर नहीं कर पा रहे, तो वो भी फूड इनसिक्योर बन गए। आया ना समझ में? तो ये एक समझने वाली चीज है क्या कि पॉपुलेशन को खाना चाहिए रहता है सर्वाइवल के लिए, और कभी-कभी क्या होता है, हम हमारी definition usually poorest of the poor को कवर करकी, करती है कि दे आर फूड इनसिक्योर, लेकिन कभी-कभी जो above poverty line well off families के लोग हैं वो भी फूड इनसिक्योर हो जाते हैं, ठीक है, but may become food insecure during calamity. तो कैलेमिटी के टाइम क्या होता है कि जो पॉपुलेशन की हम इन जनरल बात करते हैं तो पूरी की पूरी पॉपुलेशन नेचुरल कैलेमिटी के टाइम पे इनसिक्योर हो सकती है, फूड इनसिक्योर हो सकती है। कैलेमिटी क्या है, तो जैसे अर्थक्वेक आ गया, ठीक है, अर्थक्वेक आ गया, सुनामी आ गई, मान लो फ्लड आ गई है, तो ऐसी जो नेचुरल कैलेमिटीज हैं, तो इन नेचुरल कैलेमिटीज के टाइम पे हर इंसान फूड इनसिक्योर हो सकता है। आपने बचपनों में ऐसी कहानी सुनी होगी क्या कि आ, कोई एक राजा था, राजा के राज्य में अकाल पड़ गया, तो सारे के सारे लोग, राजा भी क्या करता है अपनी प्रजा के साथ में वहां से निकल जाता है। मतलब देखो यहाँ पे राजा भी फूड इनसिक्योर हो गया, क्यों? नेचुरल कैलेमिटी आ गई। आया ना समझ में? तो नेचुरल कैलेमिटी जब आती है तो उसके चलते क्या होता है कि whole section of the population में become food insecure. Generally normal condition में एक सोसाइटी का इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन रहता है फूड इनसिक्योर, लेकिन जब क्या होता है, जब दिक्कतें आती है, नेचुरल कैलेमिटीज आती है, तो एक लार्ज मासेस जो है हमारी वो भी फूड इनसिक्योर हो सकती है। Therefore food security must be a priority, और इसी चीज को ध्यान में रखते हुए food security एक हमारी प्रायोरिटी होना चाहिए, हमें उस चीज को इंश्योर करना चाहिए, ठीक है। How is food security affected during calamity? अब आप बोलते रहे कि अर्थक्वेक आता है जब फूड इनसिक्योर हो जाती है लार्ज पॉपुलेशन। अब ये किस तरह से कैलेमिटी के टाइम पे हमारी food security अफेक्ट होती है उसे समझते हैं। देखो नेचुरल कैलेमिटी आई किसी भी प्रकार की, मान लीजिए बारिश बहुत ज्यादा हो गई है, या फिर मान लीजिए क्या होता है कि बारिश हुई नहीं है, तो किसी भी प्रकार की जब नेचुरल कैलेमिटी होती है, ठीक है, तो उसके चलते क्या होता है, production of food grain decreases. Food grains का जो प्रोडक्शन होता है, जितना आप फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस कर रहे हैं ना, तो फूड ग्रेन्स का प्रोडक्शन डिक्रीज हो जाता है। फूड ग्रेन्स हम उतनी ज्यादा प्रोड्यूस नहीं कर पाते, कम होती है फूड ग्रेन्स। अब फूड ग्रेन्स कम होगी तो उसके चलते शॉर्टेज ऑफ फूड ग्रेन, दोनों चीजें समझना। देखो जनता कम नहीं हुई है, ठीक है, कम क्या हुआ है, खाना प्रोड्यूस नहीं हुआ है। तो पॉपुलेशन पहले भी उतनी थी, खा रही थी वो, और पॉपुलेशन आज भी है और उल्टी बढ़ गई होगी पॉपुलेशन, लेकिन अब खाना कम हो गया। क्यों? क्योंकि नेचुरल कैलेमिटी के चलते फूड ग्रेन्स आप प्रोड्यूस नहीं कर पाए, तो शॉर्टेज ऑफ फूड आया ना समझ में। अब खाने की कमी है, अब खाने की कमी क्या, देखो सप्लाई कम डिमांड ज्यादा, मतलब खाने के लिए एक रोटी मांगने वाले दस लोग हैं। अब ये एक रोटी क्यों है? क्योंकि गेहूं प्रोड्यूस नहीं हुआ आपके पास में, तो उसके चलते क्या होगा कि दस लोग में से जिसके पास पैसा होगा वो तो खरीद लेगा, जिसके पास पैसा नहीं होगा वो नहीं खरीद पाएगा। तो therefore prices goes up and some people can not afford to buy food. कम खाना है, जैसे हम बोलते हैं ना कि क्या आ, किसी चीज का स्टॉक जब खत्म होने वाला रहता है तो वो खत्म होते होते उसके प्राइस बढ़ने लगते हैं। तो वही चीज, शॉर्टेज है फूड की, और वो शॉर्टेज क्या होता है, वो शॉर्टेज के चलते जो स्टॉक बचा है, कम है, ठीक है, उस कम स्टॉक की प्राइस बढ़ जाती है। Therefore prices goes up and some people can not afford to buy food. तो प्राइस बहुत बढ़ गए और कुछ लोग क्या है, अब वो उसको अफोर्ड नहीं कर सकते, उसको खरीद नहीं सकते हैं, ठीक है। अब जो खरीद नहीं सकते तो वो फूड इनसिक्योर हो गए, ठीक है ना। This may lead to situation of starvation and then to famine. यहाँ पे दो शब्द हैं, इन्हें अभी समझाता हूं, उसके पहले कहानी थोड़ी सी और समझ लो, पूरा ऊपर से लिंक करते हैं। कोई भी इंसान फूड इनसिक्योर हो सकता है कैलेमिटी के टाइम। कैलेमिटी के टाइम किस तरह से food security इफेक्ट होती है, तो फूड ग्रेन्स का प्रोडक्शन कम होगा, कम होगा तो शॉर्टेज रहेगी। अब जब शॉर्टेज रहेगी तो उस शॉर्टेज में दिक्कत क्या जाएगी, उस शॉर्टेज में दिक्कत ये जाएगी कि प्राइसेस जो है वो बढ़ सकती है। प्राइसेस बढ़ सकती है तो जो कुछ इंसान ऐसे होंगे जो अब खरीदेंगे नहीं, अब जब खरीद नहीं पाएंगे तो वो फूड इनसिक्योर हो जाएंगे। अब उसके चलते क्या होता है, फूड इनसिक्योर हो जाएंगे, वो खरीद नहीं पा रहे हैं, तो they would face the situation of starvation. तो उन्हें अब क्या होना पड़ेगा, अब उन्हें भूखा रहना पड़ेगा। They would face the situation of starvation, ठीक है, भूखमरी, तो स्टार्वेशन की सिचुएशन आ जाएगी और स्टार्वेशन से फेमाइन पे आ जाएंगे वो लोग, ठीक है। यह महामारी एक तरह से कह सकते हैं। फेमाइन क्या है, तो अकाल जो पड़ जाता है ना, वो फेमाइन अभी समझाते हैं। आया ना समझ में, पूरी कहानी आपस में जुड़ी हुई है। खाना कम, प्राइजेस बढ़ेगी, प्राइजेस बढ़ेगी, हर इंसान खरीद नहीं पाएगा, उसके चलते भूखमरी होगी, स्टार्वेशन होगी, लोग भूखे हैं, खाने को नहीं मिल रहा है। अब जब एक इंसान भूखा, दो इंसान भूखा, एक साल तक भूखा, मान एक साल तक भूखा in the sense proper food नहीं ले पाया है, तो उसके चलते फिर फेमाइन आएगी। क्या है फेमाइन, देखो तो अब famine is characterized by wide spread deaths, ठीक है। फेमाइन के टाइम में क्या होता है, फेमाइन एक सिचुएशन है, कोई बीमारी नहीं है, फेमाइन एक सिचुएशन है। उस सिचुएशन में क्या होता है कि लोग भूखे हैं, ड्यू टू स्टार्वेशन क्या होता है, वाइड स्प्रेड डेथ्स होती है। तो famine is characterized by wide spread deaths due to starvation epidemics caused by, हाँ, Forced use of contaminated water और decaying foods and loss of body resistance due to weakening from starvation. देखो लोग भूखे हैं तो भूखे हैं, इस कारण कुछ लोग भूख से मर जाएंगे। अब भूखे हैं, देखो भूखे हैं तो क्या करेंगे, उन्हें जो मिल रहा है, यहां पे लिखा है जैसे डिकेइंग फूड, सड़ा गला जैसा भी खाना मिल रहा है वो खाने के लिए मजबूर हैं, they are forced to do that. क्यों? क्योंकि और कोई ऑप्शन ही नहीं है, तो पेट भरना है कैसे भी भरें, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि खराब खाना खा रहे हैं या फिर कह सकते हैं सड़ा हुआ खाना खा रहे हैं, तो जिसके चलते और बीमारी होगी, ठीक है, पानी कंटामिनेटेड पी रहे हैं। तो ये सब कब होगा? ये सब होगा जब फूड शॉर्टेज होगी तो, ठीक है। और इसी कारण से हम, हम बात करें कि food security जरूरी है। अगर food security नहीं होगी, आपके पास सफिशिएंट स्टॉक नहीं होगा, तो लोग इस तरह से आपके देश में क्या हो जाएंगे, परेशान हो जाएंगे। फिर से एक बार रिकॉल करते हैं, स्टार्वेशन के कारण फेमाइन होगी। फेमाइन क्या है? Famine is a situation characterised by widespread deaths. बहुत सारे लोगों की जानें चली जाती है। और जान क्यों चली जाती है? क्योंकि यहां पे क्या हो रहा है, लोग स्टार्वेशन के कारण, बीमारियों के कारण। बीमारी क्यों हो रही है? Epidemics cause due to force use of contaminated waters, contaminated water को पी रहे हैं वो, ठीक है, डिकेइंग फूड को खा रहे हैं, खराब खाने को खा रहे हैं, और उनकी बॉडी जो है, उनकी इम्यूनिटी जो है कमजोर हो गई है। आया ना समझ में? और ये सारी चीजें क्यों हो रही है? क्योंकि खाना नहीं है, मेन कारण वही है, तो फूड इनसिक्योर होने के कारण, ठीक। Example famine of Bengal in 1943, 1943 में ऐसा ही कुछ हुआ था, 30 लाख से भी ऊपर लोगों की क्या हो जाती है, डेथ हो जाती है ड्यू टू फेमाइन, ठीक है। आपकी बुक में जो कार्टून वाली फोटोज है तो वो यही है, देखो कि लोग किस तरह से उनकी हेल्थ कंडीशंस पूरी डेटोरिएट हो चुकी हैं, ठीक है, दुबले हो गए हैं काफी, बॉडी जो है बहुत ज्यादा वीक हो गई है, डिसीजेस से अब वो लड़ नहीं सकती है। तो starvation victims arriving at a relief centre 1945, ठीक है। During the Bengal famine of 1943, a family leaves its village in Chittagong district in Bengal. तो घर छोड़ छोड़ के जाना पड़ा उन्हें, क्यों? क्योंकि खाने को नहीं है, ठीक। अब क्या होता है, but today is, but today the situation, but today this situation is normal, then why do we require food security? अब आज हम देखें तो आज तो सिचुएशन नॉर्मल है, आज ऐसा कुछ नहीं है कि अकाल पड़ गया है, ठीक है, हमारे पास सफिशिएंट स्टॉक है, फिर भी हम food security क्यों पढ़ रहे हैं, क्यों जरूरत है? तो देखो बता दें हम आपको, बहुत से लोग क्या है कि मेन स्ट्रीम एरियाज से हैं, मेट्रो सिटीज से हैं, या फिर ऐसे सिटीज में रह रहे हैं, ऐसे एरियाज में रह रहे हैं जहां पे हर चीज की अवेलेबिलिटी, इलेक्ट्रिसिटी है, वहां पे पानी अवेलेबल है, सब कुछ है। लेकिन हम क्या करते हैं, हम एक पार्ट को भूल जाते हैं। एक भारत हमारा वो भी है जो आज बहुत पिछड़ा है, जैसे कालाहांडी, काशी, काशीनगर है शायद, ठीक है, तो काशीपुर है, तो ये जैसे कुछ उड़ीसा के डिस्ट्रिक्ट्स हो गए हैं, ठीक है, राजस्थान, बामेर राजस्थान का, तो ऐसे अलग अलग जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं, ये डिस्ट्रिक्ट्स में क्या है, आज भी बहुत बुरी सिचुएशन है, बहुत बुरी सिचुएशन है। इंटीरियर लैंड ऐसा है जहाँ पे कुछ प्रोड्यूस नहीं हो रहा है मान लो, ठीक है, वहाँ पे खाने की कमी है। तो अब इन जगह पे क्या हो रहा है, इन जगह पे तो आज भी फूड इनसिक्योरिटी है, फेमाइन जैसी सिचुएशन है, वहां पे स्टार्वेशन है, लोग क्या है, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बहुत कमजोर है, लोगों को दो वक्त का खाना सिर्फ पेट भरने योग्य मिल रहा है, उनको एक प्रॉपर डाइट नहीं मिल पा रही है। तो इन सिचुएशन में क्या है, हमें food security का आ, मतलब ध्यान आता है कि यार वहां पे भी तो food security इंश्योर करना होगी, आया ना समझ में? And this is the reason why we required food security. I hope concept यहां तक क्लियर है, वाई food security, हमें food security की जरूरत क्यों है? क्योंकि अगर food security नहीं होगी तो ये सारी दिक्कत होगी नेचुरल कैलेमिटी के टाइम पे हमारी कंट्री में फेमाइन जैसी सिचुएशंस को हमें फेस करना पड़ेगा। और आज भी हमारी कंट्री के कुछ पार्ट्स हैं जहां पे food security बहुत ज्यादा जरूरी है। I hope यहां तक चीजें समझ में आई है। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे who are food insecure. Food insecure कौन होता है? देखिए, पिछले वीडियो तक हम लोगों ने food security क्या है, क्यों चाहिए हमें, why food security is required, ठीक है, वो भी समझ लिया है, कैसे करेंगे, क्यों चाहिए, वो सब कुछ देख लिया। अब किसके लिए करेंगे, एक सवाल ये भी बनता है, हु आर फूड इनसिक्योर, किन लोगों को हमें प्रोटेक्शन देने की जरूरत है, या फिर कह सकते हैं कि जो नेचुरल कैलेमिटी आ रही है तो उस समय पे हमने देखा कि कुछ लोग बहुत ज्यादा एडवर्सली इफेक्ट हो जाते हैं, तो वो कौन सा ग्रुप है जो ज्यादा फूड इनसिक्योर है, या फिर इन जनरल कहा जाए तो हु आर फूड इनसिक्योर, ठीक है। तो it depends on the situation. अब ये स्टेटमेंट से आप बोलोगे कि क्या कहना क्या चाह रहे हो, ठीक है, it depends on the situation का मतलब सिंपल सी चीज है। देखिए, मैंने आपको बताया कि वो राजा वाली कहानी बताई थी कि अधिकतर क्या होता है कि एक राज्य में जो बहुत गरीब लोग होंगे तो वो क्या होंगे, वो फूड इनसिक्योर होंगे मान लो, क्योंकि उनके पास पैसा नहीं है। लेकिन अकाल पड़ गया अगर, ठीक है, सूखा पड़ गया है, खाने को कुछ नहीं है, तो राजा भी फूड इनसिक्योर हो जाएगा। तो हु आर फूड इनसिक्योर ये डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर, कंटेक्स्ट के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस समय पूछ रहे हो, किस स्थिति में पूछ रहे हो, ठीक है। लेकिन अगर हम फिर भी देखें तो इन जनरल नॉर्मल सिचुएशन में फूड इनसिक्योर कौन होता है, तो the worst affected groups are landless people, traditional artisans, petty self employed. तो नॉर्मल सिचुएशन में देखें तो वर्स्ट अफेक्टेड ग्रुप कौन होते हैं, कौन सबसे ज्यादा food security का, फूड इनसिक्योरिटी का सामना करते हैं, तो वो लैंडलेस पीपल हैं, ट्रेडिशनल आर्टिशियंस हैं, पेटी सेल्फ एम्प्लॉयड मतलब छोटे मोटे काम जो खुद करते हैं अपने, वो लोग फूड इनसिक्योर होते हैं, ठीक है। These are the group of people who are worst affected, ठीक है। And second thing is ill paid working groups, casual labour, seasonal labour. तो ये सारे लोग होते हैं, ये सारे लोग भी फूड इनसिक्योर की कैटेगरी में आते हैं। Ill paid working group, casual labour और सीजनल लेबर, ठीक है। तो ये सारे लोग भी फूड इनसिक्योर की कैटेगरी में आ जाते हैं। I hope आपको समझ में आया। रूरल एरियाज में हो गए, अर्बन एरियाज में ये हो गए कैजुअल लेबर जिनके पास कोई काम नहीं होता है, या फिर कह सकते हैं कि यूं ही काम कर लेते कहीं पे, कुछ वजन उठाने का काम है, ये सारी चीजें, ठीक है। तो ये ग्रुप हो गया वर्स्ट इफेक्टेड। अब अगर उसी चीज का हम एग्जाम्पल देखें तो आपकी बुक में दो स्टोरी दी है, रामू की कहानी दी है, ठीक है, और अहमद की कहानी दी है। अब देखो, कहानी आप भी पढ़ सकते हो, कहानी कोई भी पढ़ सकता है, सेकंड क्लास का बच्चा भी। तो कहानी की एक ब्रॉड क्रक्स मैं आपको दिखाता हूं कि रामू जो है तो ये रूरल एरिया का फूड इनसिक्योर ग्रुप का एग्जाम्पल बताता है रामू, ठीक है। तो वहां पे क्या है, रामू है, रामू का लड़का है, रामू का लड़का भी काम करता है, ठीक है, लेकिन साल भर काम करने का क्या मिलता है उसे, बहुत कम पैसे, एक हजार रुपए मिल रहे हैं, ठीक है। अब रामू के और भी बच्चे हैं, और भी मतलब बहुत सारे बच्चे बच्चियां हैं, तो उसमें क्या होता है कि रामू के ऊपर बर्डन बहुत ज्यादा है। रामू की वाइफ भी काम करती है कैजुअल लेबर की तरह, ठीक है, तो उसे आ, काम करने के बदले में मिलता क्या है, तो आधा लीटर दूध मिल जाता है और कुछ खाने का आ, सामान मिल जाता है। तो इस तरह से रामू के यहाँ पे ये काम चल रहा है। अब क्या होता है, कभी कभी इनको आ, बिना खाए भी सोना पड़ता है। और यहाँ पे जैसे जो लास्ट पार्ट देखोगे आप स्टोरी का, तो क्या बताता है लास्ट पार्ट स्टोरी का, ये बताता है कि सीजनल हंगर को फेस करते हैं ये। सीजनल हंगर क्या होती है आगे बढ़ेंगे इसी वीडियो में, बाकी थोड़ा सा एक आपको मैं आइडिया दे देता हूं कि जब क्या रहता है, खेतों में काम रहता है तब इन्हें खाने को ठीक ठाक मिल जाता है, लेकिन जब खेतों में काम नहीं रहता तब खाने को भी नहीं मिलता है। आया समझ में? तो जब प्रोडक्शन हो रहा है उस समय पे क्या है कि एक सीजन में बहुत ज्यादा प्रोडक्शन हो रहा है तो तब इन्हें काम मिल रहा है तो खाने को भी मिल जा रहा है, लेकिन एक सीजन पे जब काम नहीं है तो खाने को नहीं मिल रहा है। तो क्यों? क्योंकि खेतों में काम नहीं है, अब जब काम पे नहीं जाएंगे तो खाने को कौन देगा। तो इस तरह से रामू की कहानी में हमने देखा कि यूजुअली जैसे लैंडलेस पीपल, ठीक है, रामू के पास जमीन नहीं है, तो ये लोग क्या हो गए, ये फूड इनसिक्योर ग्रुप हो गए। वहीं पे अहमद की कहानी देखोगे तो बेंगलोर में है, कहीं गांव से आए अहमद, ठीक है, झुमरी तलैया से मूव होकर आ गए। अब अहमद की स्टोरी में क्या है कि अहमद की फैमिली बहुत बड़ी है, माँ बाप भी रह रहे हैं सब साथ में। अहमद रिक्शा धकाता है, उसके बाद में जो पैसे मिलते हैं तो वो पैसे से वो क्या करता है, अपना गुजर बसर करता है, खाना कमाता है, ठीक है। अब क्या होता है, अहमद को थोड़ा सा रिलीफ कहाँ मिल जाता है, अहमद के पास में येलो कार्ड है। अब ये येलो कार्ड कार्ड क्या है तो इसी चैप्टर में हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो उसे क्या मिल जाता है, राशन शॉप्स पे, जिस दिन राशन शॉप्स खुली रहती है उस दिन वहां पे जाके उसे वहां से राशन मिल जाता है। तो वो कुछ वीट और कुछ राइस वगैरह वहां से खरीद लेता है कम पैसे में, सब्सिडाइज्ड रेट में। तो ये क्या हो रहा है, राशन शॉप्स क्या होती है, ये सारी चीजें भी पढ़ेंगे इसी चैप्टर में। तो स्टोरी के माध्यम से उन्होंने आपको हिंट दे दिया एक सीजनल हंगर का और यहाँ पे पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का। तो दोनों कहानियां पढ़िएगा आप, ठीक है। दोनों कहानियों को जब पढ़ोगे तो आपको एक आउटलाइन समझ में आएगी, क्लियर। तो अभी डिपेंड्स ऑन द सिचुएशन, यहां से हम आते हैं हु आर फूड इनसिक्योर, ये आ गया समझ में। दोनों कहानी के थ्रू अब हम ये देख सकते हैं कि फूड इनसिक्योरिटी जो है तो अधिकतर इन ग्रुप्स में होती है जो हमने आपको भी बताई, ठीक है। अब आगे अगर देखें तो social composition also affects the food security. ये क्या चीज है, सोशल कंपोजिशन क्या होता है, मतलब आपकी सामाजिक संरचना कैसी है, ठीक है, आपकी आपकी सोसाइटी में कौन कौन है। तो हम देखते हैं सोसाइटी में कोई अपर कास्ट का भी होगा, कोई लोअर कास्ट का भी होगा। तो इस तरह से सोसाइटी में क्या होता है, जो सोसाइटी का कंपोजिशन है, जो सोशल कंपोजिशन है, ठीक है, to a large extent the social composition also affects the food security. तो हु आर फूड इनसिक्योर हम देखें तो जो सोशली एक्सक्लूडेड लोग हो गए, जैसे so called schedule caste, schedule tribe, other backward caste, तो ये जो लोअर कास्ट के ग्रुप्स है तो इन्हें क्या किया जाता है, इन्हें इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज से भी क्या किया जाता है, डिप्राइव किया जाता है। उनके पास में इतनी अपॉर्चुनिटीज नहीं होती कि वो क्या करें, खूब पैसा भी कमाएं। अब जब वो उन्हें इकोनॉमिक अपॉर्चुनिटीज से डिप्राइव किया जाता है तो कहीं ना कहीं वो क्या होता है, जब कमा नहीं रहे हैं तो खाएंगे कैसे, तो they they came under the category of food insecure population. आया ना समझ में? ये प्रॉब्लम यहां पे देखने को मिलती है। फिर आगे अगर देखें तो people affected by natural disaster, those who migrate in search of work, ठीक है। अब और ग्रुप बता रहा हूं, those who are coming under the food insecure section, ठीक है। तो people affected by natural disaster, अब जैसे हमने कैलामिटी के टाइम पे देखा कि राजा भी क्या बन सकता है, फूड इनसिक्योर बन सकता है। तो नेचुरल डिजास्टर से जिन लोगों जिन लोगों ने नेचुरल डिजास्टर को फेस किया है वो फूड इनसिक्योर बन जाते हैं। Those who migrates in search of work, जो जॉब ढूंढते ढूंढते एक जगह से दूसरी जगह माइग्रेट करते हैं वो भी फूड इनसिक्योर बन जाते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद में pregnant and pregnant and nursing mothers, तो जो प्रेग्नेंट लेडीज होती हैं, ठीक है, और जो नर्सिंग मदर्स होती है तो वो भी फूड इनसिक्योर होती है। अब मुझे पता है यहाँ पे आपको डाउट आएगा ये कैसे हो गया, देखो मैं समझाता हूँ। फूड इनसिक्योरिटी का मतलब क्या होता है, ऐसा नहीं कि सिर्फ आपको दो वक्त का खाना मिल गया तो आप फूड सिक्योर हो गए हो। फूड इनसिक्योरिटी का मतलब हमने फूड इनसिक्योरिटी की डेफिनेशन में देखा था, अवेलेबिलिटी, अफोर्डेबिलिटी और एक्सेसिबिलिटी में प्रॉपर न्यूट्रिशियस फूड होना चाहिए, ठीक है। अब प्रेग्नेंट और नर्सिंग मदर्स जो है, नर्सिंग मदर जिन जो मतलब जिनका बच्चे हैं छोटे छोटे, तो प्रेग्नेंट लेडी को क्या चाहिए रहेगा, प्रॉपर न्यूट्रिशन चाहिए रहेगा। और अधिकतर हम क्या देखते हैं कि पुअर हाउस होल्ड में न्यूट्रिशन पे उतना ज्यादा ध्यान नहीं दिया जाता, तो कोई फीमेल अगर प्रेग्नेंट है तो उस समय उसे ज्यादा न्यूट्रिशन न्यूट्रिशन की जरूरत होती है, फल हो, ठीक है, तरह तरह की दालें हो, ये सारी चीजें हो, तो ये सारी चीजें चाहिए रहती है। लेकिन होता क्या है, हम उन चीजों से उन्हें डिप्राइव कर देते हैं। पेट तो भर रही है वो, बकायदा पेट भर रही है, खाना खा रही है, रोटी अचार खा रही है, ठीक है, लेकिन क्या हो रहा है कि वो उस न्यूट्रिशन को तो छोड़ दे रही है, न्यूट्रिशन नहीं ले पा रही है, तो इसके चलते वो भी फूड इनसिक्योर हो जाती है। आया ना समझ में? ये चीज ध्यान रखना है। तो people affected by natural disaster, those who migrates in search of work, pregnant and nursing mothers, तो जो प्रेग्नेंट और नर्सिंग मदर्स होती है वो भी फूड इनसिक्योर होती है। And small children are food insecure population, छोटे बच्चे, छोटे बच्चे खूब सारा खाना है, छप्पन प्रकार के व्यंजन है, लेकिन वो जानबूझ के मस्ती में नहीं खाते अगर, तो क्या हो गया, वो भी फूड इनसिक्योर हो सकता है। तो ये ग्रुप है, ठीक है। और हमारी कंट्री के आ, मतलब आ, कुछ डेटा के हिसाब से 11 लाख 11 करोड़, ठीक है, 11 करोड़ जो कंपोजिशन है पॉपुलेशन का, ठीक है, इस ग्रुप में, किसमें, प्रेग्नेंट एंड नर्सिंग वुमेन और स्मॉल चिल्ड्रन में, they are considered to be food insecure, ठीक। तो who are food insecure, ये पूरी कहानी मैंने आपको बताई कि these all groups comes under food insecure group. अब अगर distribution of food insecure people देखा जाए कि कहां पे, ऐसा हम बता सकते हैं कि हमारे देश में यहां पे ज्यादा फूड इनसिक्योर है, तो जी हां, ऐसा डिस्ट्रीब्यूशन भी है, ठीक है। तो in high in some states, the population composition of food insecure population is high in some states. तो कौन कौन से स्टेट्स में हाई है? Economically backward, economically backward states जैसे the states of Uttar Pradesh, Uttar Pradesh वगैरह में बहुत ज्यादा है, ठीक। Eastern and south eastern parts, तो उत्तर प्रदेश में भी, उत्तर प्रदेश का जो ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न पार्ट है वहां पे, वहां पे क्या हो रहा है कि फूड इनसिक्योर जो ग्रुप्स हैं फूड इनसिक्योर ग्रुप्स की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है, ठीक है, the states of Uttar Pradesh, eastern and south eastern parts. तो वेस्टर्न क्यों नहीं लिखा है यहाँ पे बता सकते हो? क्योंकि जब ग्रीन रेवोल्यूशन आया था, अभी आगे पढ़ेंगे, तो ग्रीन रेवोल्यूशन वेस्टर्न पार्ट में उसका इंपैक्ट बहुत था, ठीक है, तो उसके चलते वहां प्रोडक्शन बहुत ज्यादा हुआ, तो वहां की पॉपुलेशन फूड इनसिक्योर नहीं है। लेकिन जहां पे इंपैक्ट नहीं हुआ ग्रीन रेवोल्यूशन का, जैसे ईस्टर्न और साउथ ईस्टर्न पार्ट्स, तो यहाँ पे फूड इनसिक्योर पॉपुलेशन ज्यादा रह रही है। बिहार में है, झारखंड में, उड़ीसा में, so these are some of the poorest state of our country. West Bengal, Chhattisgarh, parts of Madhya Pradesh and Maharashtra accounts for largest number of food insecure people in country. तो हमने डिस्ट्रीब्यूशन देख लिया कि, uh, where do the most of food insecure population resides in our country. So these are some of the states. These, uh, states are economically backward states. ठीक है, अब क्या होता है, अब देखो फूड इनसिक्योरिटी पे हमने इतनी सारी चीजें समझ ली कि कौन-कौन है, ठीक है, एक मेजर ग्रुप देख लिया हमने, और वहीं पे मैंने आपको बताया कि सिर्फ दो वक्त का खाना मिल जाने से ये इंश्योर नहीं हो जाता कि आप फूड सिक्योर हो, ठीक है, वहां पे आपको प्रॉपर खाना भी मिलना चाहिए। तो हंगर जो है, हंगर की बात आई, भूख, ठीक है, hunger another aspect indicating food insecurity. हमारी कंट्री में खाना, पेट तो भर रहे हैं लोग, लेकिन उनकी भूख सही तरह से शांत नहीं हो पा रही है। कैसे? तो ये हंगर जो दूसरा इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है इंडिकेटिंग फूड इनसिक्योरिटी, इसे समझते हैं कि हंगर क्या चीज है, ठीक है। Therefore the attainment of food security involves eliminating current hunger and reducing the risk of future hunger. मतलब हमारी food security की जब हम बात करते हैं तो हम ये भी देखते हैं कि खाना मिले, सही खाना मिले, और वो अभी भी मिल रहे हैं, मतलब आज की जो भूख है, आज की जो हंगर सिचुएशन है, उसे तो हरा ही हराए, उसे तो खत्म करे ही करे, उसी के साथ साथ में पॉसिबिलिटी अगर मान लो कि फ्यूचर में, जैसे कि एग्जांपल देते हैं कि आज हमारे पास खाना है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन कल को मान लो कि हमारे पास खाना नहीं रहा और उस समय पे लोगों को फिर क्या होगी, उस समय पे लोगों, लोग फूड इनसिक्योर हो जाएंगे, ठीक है, लोगों की जो प्रॉपर डाइट है वो हम फुलफिल नहीं कर पाएंगे, तो वो फूड इनसिक्योर हो गए। तो food security दो डायमेंशन पे यहाँ पे ऐसे काम करती है कि हम अभी पे भी ध्यान देते हैं और फ्यूचर में भी, और इसीलिए हम बफर स्टॉक बनाते हैं। बफर स्टॉक क्या है अभी आगे पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखो यहाँ पे भी बताया गया है हंगर हैज टू डायमेंशंस, दो तरह की हंगर होती है, एक होती है क्रॉनिक हंगर, दूसरी होती है सीजनल हंगर। ये समझना आप, दोनों चीजें समझना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर से। जो हु आर फूड इनसिक्योर एक डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा तो अलग-अलग ग्रुप लिखना रहेगा आपको कि this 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 groups are food insecure groups. लेकिन एक क्वेश्चन डायरेक्ट ऐसे भी बन सकता है कि क्रॉनिक हंगर क्या है, सीजनल हंगर क्या है, डिफरेंशिएट करो, एक्सप्लेन करो। तो क्रॉनिक हंगर समझो क्या होता है। देखो chronic a type of hunger which is spread over a long period of time. अधिकतर क्या होता है, जो पुअर फैमिलीज होती हैं तो वहां पे उनके पास में इनकम नहीं होती उतनी अच्छी। अब उतनी अच्छी इनकम नहीं होती तो क्या है कि वो जिंदा है, साल भर जीवन भर खाएंगे वो लोग, लेकिन उतना नहीं खा पाएंगे जितना रिक्वायर्ड होता है। इन द सेंस, ऐसा क्वांटिटी में मत देखो कि इतने चावल खा लिए, ठीक है, मतलब जो रिक्वायर्ड है, सारे प्रोटीन होना चाहिए, ठीक है, सारे, अ, क्रा-, अ, कार्ब्स वगैरह ये होना चाहिए, तो ये सारी चीजें जो है वो क्वालिटी और क्वांटिटी वाली कहानी आ गई यहाँ पे कि वो क्वांटिटी तो ले रहे हैं, पेट तो पूरा भर रहे हैं फुल यहाँ तक, लेकिन क्या हो रहा है, क्या वो क्वालिटी फूड ले पा रहे हैं? नहीं, क्वालिटी फूड नहीं ले पा रहे ना। तो उस सेंस में जो हंगर होती है उसे क्रॉनिक हंगर कहा जाता है, ठीक है। उस सिचुएशन को क्रॉनिक हंगर कहा जाता है कि जब, अ, लो इनकम ग्रुप के कारण ल-, लोग खाना तो खा रहे हैं लेकिन जो रिक्वायर्ड अमाउंट ऑफ फूड होता है वो नहीं मिल पा रहा है उन्हें, और उसके चलते वो क्या कर रहे हैं, उसके चलते वो एक लॉन्ग पीरियड तक, मतलब पूरे जीवन भर अब, अ, किसी ना किसी प्रकार की हंगर और हंगर से रिलेटेड प्रॉब्लम से क्या कर रहे हैं, डील कर रहे हैं, उनकी बॉडी ग्रो नहीं कर पा रही, इम्यून सिस्टम मज-, अ, मजबूत नहीं हो पा रहा है, माल न्यूट्रिशन को फेस कर रहे हैं, तो वो क्रॉनिक हंगर हो गई है, ठीक है। अब वहीं पे सीजनल हंगर को अगर देखें हम तो देखो शब्द ही बता रहा है सीजनल, मतलब यहाँ पे एक सीजन में इंसान प्रॉपर न्यूट्रिशियस फूड नहीं ले पाता है, एक सीजन में ले लेता है। जैसे अभी हमने स्टोरी देखी, किसकी स्टोरी देखी थी, अभी स्टोरी देखी थी हमने रामू की। तो रामू की स्टोरी में हमने क्या देखा कि जब क्रॉप्स हार्वेस्ट हो रही होगी उस समय पे उसके पास खाने के लिए सफिशिएंट अमाउंट में फूड ग्रेन्स रहेंगी, तो तब क्या देखने को मिल रहा है हमें कि वो सीजनल हंगर से सफर कर रहा है कि एक सीजन में जब क्रॉप्स हार्वेस्ट हो रही है तो वो खाने को है और एक सीजन में नहीं होती है। तो जैसे, अ, रूरल एरियाज में देखें तो जो लैंडलेस एग्रीकल्चरल फार्मर्स होते हैं तो उन लोगों के पास जमीन नहीं होती तो दूसरे की जमीनों पे काम करते हैं और एक टाइम पीरियड में जब क्रॉप्स हार्वेस्ट होती है तब खाने को होता है, तो वो सीजनल हंगर से सफर करते हैं, ठीक है। और रूरल, अर्बन एरिया में अगर देखें तो जो अर्बन एरिया में कैजुअल वर्कर्स होते हैं, कैजुअल वर्कर्स क्या होता है कि अब रेनी सीजन के टाइम पे कंस्ट-, कंस्ट्रक्शन साइट पे काम कर रहे हैं, वजन उठा रहे हैं, तगारी वगैरह, ठीक है। अब रेनी सीजन में क्या हो रहा है कि उनके पास काम नहीं है, मान लो रोड कंस्ट्रक्शन वगैरह रुक गया है, तो उस समय पे क्या होगा, वो सीजनल हंगर से सफर करेंगे, ठीक है। तो एक सीजन में जब काम है तब खा रहे हैं अच्छा, जब स-, काम नहीं रहेगा तो खाने को नहीं रहेगा। तो इस तरह के दो हंगर होते हैं, ठीक है ना। Hunger is one of the important aspect of food security. Food security की बात कर सक-, बात करते हैं तो हंगर तो आती ही आती है, और हंगर दो तरह की होती है, दो डायमेंशन, क्रॉनिक हंगर और सीजनल हंगर। अगली चीज क्या है, अगली चीज समझना, तो over the period of time अगर हम देखें तो हमारी कंट्री ने बहुत एफर्ट्स लगाए हैं, हमारी कंट्री ने बहुत एफर्ट्स लगाए हैं, और, अ, जो क्रॉनिक हंगर और सीजनल हंगर है तो सब्सिक्वेंटली वो क्या हुई है, डिक्लाइन हुई है। Number of, uh, people suffering from chronic hunger and seasonal hunger are decline, ठीक है। तो वो डिक्लाइन तो हुआ है, and India is aiming at self sufficiency in food grain since independence. और आजादी के बाद से ही हम इस चीज पे फोकस कर रहे थे कि सबसे पहले हमें हमारे देश की जनता को सशक्त करना होगा, कैसे उन्हें अच्छा खिलाओ पिलाओ, मजबूत रहें तभी तो काम कर पाएंगे वो, ठीक है। तो, अ, India is aiming at self sufficiency in food grains since independence. आजादी के समय से ही हम क्या कर रहे हैं, उस चीज का प्रयास कर रहे हैं। तो अब यहाँ पे role of green revolution, green revolution का एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल आता है। हम प्रयास तो कर रहे हैं, लेकिन प्रयास कैसे किया हमने? आप बोल रहे हो पढ़ तो रहा हूं मैं, अब पढ़ कैसे रहे हो? बोल रहे हो पढ़ने के लिए मैं क्या कर रहा हूं, गाने सुन रहा हूं। तो गाना सुनना पढ़ना थोड़ी ना होता है। वैसे ही हम एमिंग एट सेल्फ सफिशिएंसी, हम सेल्फ सफिशिएंसी पे एम कर रहे हैं, तो हमने कैसे एम किया? With the help of green revolution. Green revolution played a very important role in ensuring food security. तो ग्रीन रेवोल्यूशन ने कैसे The production of wheat and rice was increased. Green revolution में हमने क्या करा, या आपने आगे के चैप्टर्स में पढ़ा है तो H Y V variety of seeds, modern farming techniques, इन सारी चीजों की मदद से हमने बहुत ज्यादा प्रोडक्शन को बढ़ाया। प्रोडक्शन को जब बहुत ज्यादा बढ़ाया तो उससे क्या होता है, राइस और वीट का प्रोडक्शन होगा। अब जब हमारे पास प्रोडक्शन ज्यादा होगा तो हम स्टॉक बना के रखेंगे, ठीक है, उस स्टॉक से क्या करेंगे, हम खूब खाना प्रोड्यूस कर लेंगे, खूब फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस कर लेंगे, तो आ, मतलब हमारी कंट्री की जो पॉपुलेशन है फूड सिक्योर हो जाएगी। ये हो गया। The increase in food grains was however disproportionate. ये इंपॉर्टेंट चीज है, इसे समझिए क्या है। देखो हमने खाना तो बहुत बढ़ा लिया, खाना in the sense food grains produce बहुत कर लिए, लेकिन ये फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस करने के बाद में इसका जो एडवांटेज आ रहा, तो एडवांटेज बहुत डिस्प्रोपोर्शनेट रहा। डिस्प्रोपोर्शनेट कैसे रहा, जैसे अब ये फोटोग्राफ देखोगे, इसके नीचे का आप कंटेंट पढ़ोगे तो ये बता रहा है कि पंजाब में जो फार्मर है, तो पंजाब में फार्मर बहुत ज्यादा प्रॉस्परस हो गए, लेकिन वही प्रॉस्पेरिटी आप देखोगे तो उड़ीसा झारखंड के फार्मर ने नहीं ऑब्जर्व करी, या फिर ग्रीन रेवोल्यूशन का इंपैक्ट जितना पंजाब, हरियाणा, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश में रहा उतना वहां पे नहीं रहा। उसी के साथ साथ में क्रॉप्स में भी आपको डिस्प्रोपोर्शन देखने को मिलेगा कि कहीं कहीं पे वीट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस हुआ, कहीं कहीं पे राइस बहुत ज्यादा प्रोड्यूस हुआ। और तो हमारी गवर्नमेंट ने इसके लिए स्टैंप भी निकाला, वीट रेवोल्यूशन स्टैंप, ठीक है। तो ये सारी चीजें हुई हैं। लेकिन अगर बात करें तो आ, देखो अब यहाँ पे बहुत सारे टॉपिक्स एक ही टॉपिक्स में कवर हो गए, मतलब मैं कंसेप्ट ये लेके चलता हूं कि एक हेडिंग जो दी है तो उसे एक वीडियो लेक्चर में हम कंप्लीट करें, ठीक है। Food, who are food insecure के मैंने आपको ग्रुप्स बता दिए कि these are the groups who constitute the population of food insecure, ठीक है। अब आ, आगे आती है कि food security में हम हंगर को भी लेते हैं। Hunger is one of the important dimension of food security. Hunger दो डायमेंशन पे होती है, क्रॉनिक और सीजनल हंगर, ठीक है। और food security को इंश्योर करने के लिए हम शुरुआत से ही सेल्फ सफिशिएंसी पे टारगेट लगा रहे हैं। अब जो सेल्फ सफिशिएंसी है तो उसे हमने कैसे अचीव करा है, ग्रीन रेवोल्यूशन की मदद से। No doubt green revolution has provided us excellent results, ठीक है, एक्सीलेंट रिजल्ट्स हमारे सामने निकल के आए हैं। लेकिन ये जो फूड प्रोडक्शन इंक्रीज हुआ तो उसके जो एडवांटेजेस हैं वो उतने इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। These advantages are disproportionate, ठीक है। डिस्प्रोपोर्शनेट कैसे मैंने बता दिया, क्रॉप्स भी कहीं कुछ थी कहीं कुछ थी। और अगली चीज एरिया वाइज भी अगर देखो तो मध्य प्रदेश आ, या फिर कह सकते हैं कि अपर पार्ट ऑफ मध्य प्रदेश, ठीक है, वेस्टर्न उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, इन एरियाज में बहुत ज्यादा एडवांटेजेस हुए हैं। लेकिन जो पुअर स्टेट्स हैं, जो हमने इकोनॉमिकली बैकवर्ड स्टेट्स देखे तो वहां पे उतना एडवांटेजेस नहीं है। क्लियर है? तो ये सारा सब कुछ था हु आर फूड इनसिक्योर के बारे में। आगे हम देखेंगे अब क्या कि इंडिया में क्या सिचुएशन है food security की। क्लियर है? बेसिक कंसेप्ट बता दिए हैं। अब आगे से इंडिया के अंदर हम झांकेंगे, कोशिश करेंगे इंडिया के अंदर देखने की कि food security को कैसे इंश्योर किया गया है। आई होप कंसेप्ट्स क्लियर हैं। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput. Welcome to Magnet Brains.
इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज पढ़ेंगे, food security in india. देखिए, food security in india क्या चीज है। अभी तक मैंने आपको फूड सिक्योरिटी के सारे डायमेंशंस बता दिए। What is food security, who are food insecure, why food security is essential, ये सारी चीजें हम डिस्कस कर चुके हैं। तो जो फूड सिक्योरिटी हमारा चैप्टर है, food security in india, तो food security in india से जुड़े कंसेप्ट समझ लिए। अब आते हैं मेन थीम पर कि food security in india को इंश्योर कैसे किया गया, क्या किया जा रहा है, क्या है चीज। इंडिया वाली बात करें अगर हम, तो देखो, are we food secure now, ये क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूं, क्या हमारा देश फूड सिक्योर है? फूड सिक्योर है मतलब कि हमारे पास में सफिशिएंट खाना है कि हम हमारी जनता को खाना दे सकें। तो देखो, देश की बात करो तो देश हमारा फूड सिक्योर है, ठीक है। हमारे पास इतना फूड ग्रेन प्रोड्यूस होता है कि हम अमेरिका को बैठे बैठे खिला सकते हैं, ठीक है। ये एक बहुत इंटरेस्टिंग सी एक कह सकते हैं कि सेल्फ मोटिवेशनल स्टोरी है कि एक समय पे जब हम आजाद हुए थे, हमारे पास खाने को नहीं था, तो हमने अमेरिका से मदद मांगी थी, ठीक। अमेरिका से मदद मांगी थी तो अमेरिका ने हमें क्या दिया था, जो वहां पे फॉडर की तरह यूज किया जाता था फूड ग्रेन, वो दिया था। पुरानी बात है, ठीक है। तो मतलब उन्होंने कह सकते हैं बी ग्रेड क्वालिटी का हमें फूड ग्रेन दिया था, हमने वो लिया क्योंकि मजबूरी थी। फिर हमारे यहाँ क्या आता है, ग्रीन रेवोल्यूशन। ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में हमने फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस करना स्टार्ट किए। और प्रेजेंट सिचुएशन की अगर बात करें हम, तो हमारे यहाँ इतना फूड ग्रेन प्रोड्यूस होता है कि हम अमेरिका को तीन साल तक बैठा के खिला सकते हैं। इतना फूड ग्रेन यानी इतना वीट प्रोड्यूस होता है, वीट की अगर बात करें तो। तो ये वही वाली चीज है कि are we food secure now, तो no doubt we are up to extent, ठीक है, up to an extent we are food secure. हमारे यहाँ बहुत सारा खाना है, ठीक है, बहुत सारा फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस होता है। लेकिन वो वही वाली बात है जो पिछले वीडियो में बताया कि वो डिस्प्रोपोर्शनेट है, कहीं पे बहुत ज्यादा है, कहीं पे अनाज आ, क्या कह सकते हैं कि मंडियों में क्या हो रहा है कि बारिश के कारण खराब हो जा रहा है, इतना हमारे पास है, और कहीं कहीं पे कोई इंसान खाने के कारण भूखा मर जा रहा है, तो डिस्प्रोपोर्शनेट है फूड सिक्योरिटी की अगर बात की जाए, ठीक है। अब वही चीज, after green revolution the country has avoided famine even during adverse weather condition. देखो, तो हमने अगर बात की जाए इंडिपेंडेंस के पहले की, 1943 बंगाल फेमाइन, ये सारी चीजें, तो उस समय पे हमने देखा कि कितने सारे 30 लाख से ऊपर लोगों की डेथ हो जाती है, ठीक। लेकिन क्या होता है, हमारे, हमें, हमें आजादी मिलती है, आजादी मिलने के बाद में हम ग्रीन रेवोल्यूशन को हमारी कंट्री में लाते हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में हमने बहुत ज्यादा फूड प्रोडक्शन किया और तब से हमारी कंट्री में किसी प्रकार की फेमाइन नहीं हुई है, किसी प्रकार का स्टार्वेशन के कारण जो कहते हैं कि लोग भूखे मर रहे हैं, वो नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये दर्शाता है कि some to a large extent, ठीक है, to a large extent we have ensured food security. एक फूड सिक्योरिटी को हमने इंश्योर कर लिया है ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में। Even in the adverse weather condition, मतलब कि ऐसा हुआ है आजादी के बाद से, ग्रीन रेवोल्यूशन आने के बाद से, कि साल साल, दो दो साल, तीन तीन साल तक वेदर कंडीशन बहुत खराब रही है, बहुत खराब रही है, मतलब क्रॉप्स प्रोड्यूस नहीं हो पाई, ठीक है, क्रॉप्स प्रोड्यूस नहीं हो पाई है, फिर भी हमने क्या कर लिया है, फिर भी हमने, हमारे पास इतना स्टॉक था कि जिसके, जिसके बल पर हम क्या करते रहे कि तीन साल तक कोई क्रॉप प्रोड्यूस नहीं हुई है, लेकिन हमारी देश की जनता भूखी नहीं मरी है। तो ऐसे रहता है ना कि मतलब आप जॉब करते हो, जॉब करते करते आपने पैसा इतना जोड़ लिया कि आप अगर जॉब छूट जाती है आपकी जॉब, और जॉब छूटने के बाद में आप एक साल तक आपको कोई जॉब नहीं मिल रही, लेकिन आपने उतना रिजर्व बना लिया था, तो उस रिजर्व पे आप क्या कर रहे हो, जिंदा रह गए हो। तो वैसी चीज, ठीक है। तो after green revolution the country has avoided famine even during adverse weather condition. तो इस सेंस में हम कहें कि yes to a large extent we are food secure, food secure है हम, ठीक है। और ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में variety of crops are grown all over the country, और बहुत ज्यादा क्रॉप्स तो सभी तरह से, ठीक है। ऐसा नहीं कि हम मोनोटोनी है बहुत ज्यादा, एक ही तरह की क्रॉप क्रॉप को कल्टीवेट करते जा रहे हैं, different different crops are being cultivated in our country, ठीक है। तो वो एक बहुत अच्छी चीज हो गई है। फिर क्या है, for the availability of food grains the food security system, the food security system by Indian government is based on two components. ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, मैंने पूरी बड़ाई कर दी यहाँ पे कि हाँ बहुत अच्छा सिस्टम चल रहा है हमारे यहाँ, Food Security को हमने काफी हद तक इंश्योर कर लिया कि India becomes a food secure country, लेकिन डिसप्रोपोर्शन है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया है। अब ये करा कैसे है हमने, सवाल ये आता है ना, तो हमने Food Security को इंश्योर कैसे किया, तो for the availability of food grains the food security system by Indian government is based on two components. दो कंपोनेंट्स, और इन्हीं दोनों कंपोनेंट्स को हम इन डिटेल पढ़ेंगे चैप्टर से, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। बफर स्टॉक क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है, ध्यान रखना इस चीज को। इस टॉपिक में हमने एक बेसिक इंट्रोडक्शन देख लिया कि हमारी पोजीशन क्या है। अब इस पोजीशन को कैसे इंश्योर किया हमने, तो इंडियन गवर्नमेंट दो डायमेंशन पे, दो कंपोनेंट्स पे ध्यान देती है, बफर स्टॉक पे और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पे। बफर स्टॉक क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है, ये सारी चीजें अलग-अलग वीडियो लेक्चर्स में स्पेसिफिकली समझने वाले हैं हम, ठीक है। तो Next Video में क्या पढ़ेंगे, Next Video में हम पढ़ेंगे बफर स्टॉक के बारे में। क्लियर है? किसी प्रकार के डाउट है तो कमेंट सेक्शन में पूछ लीजिएगा। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं, इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे व्हाट इज बफर स्टॉक। पिछले वीडियो में मैंने आपको क्या बताया था, पिछले वीडियो में हमने ये डिस्कस किया था कि how food security is ensured in India, Bharat में क्या कदम लिए गए हैं Food Security को इंश्योर करने के लिए। तो मैंने आपको यह भी बताया था कि हमारी Food Security दो पिलर्स पर टिकी हुई है, पहला है बफर स्टॉक, दूसरा है पीडीएस। इस वीडियो लेक्चर में हम समझेंगे कि बफर स्टॉक है क्या चीज, कैसे काम करता है, क्यों बनाया जाता है। जितने भी आपके डाउट हैं सभी इस वीडियो लेक्चर में क्लियर हो जाएंगे। स्टार्ट करते हैं। देखो तो बफर स्टॉक क्या है, stock of food grains, as simple as that. Stock तो पता ही है आपको, किसी भी चीज का क्या कर लेना, स्टॉक बना लेना, पाइल अप कर लेना चीजों को। बफर क्या होता है, ये बफर समझो। बफर में आपको अगर लेमन डेफिनेशन में समझाऊं तो एक देश ये है, दूसरा देश ये है, इनके बीच की जो जगह है, तो यहां पे अगर कोई सा देश है तो बफर स्टेट कहलाता है इंटरनेशनल रिलेशन की टर्म्स में। बफर मतलब क्या होता है, बीच की जगह जो होती है, मतलब ये आपकी जरूरतें हैं या आपके पास स्टॉक है, ठीक है, तो उसके बीच में आपने जो एक रिजर्व बना के रखा है वो हो गया बफर। तो यहां पे बफर स्टॉक क्या है, बफर स्टॉक है स्टॉक ऑफ फूड ग्रेन्स। जो फूड ग्रेन्स आप आज ही खा नहीं रहे हो, मतलब आज आप खाना खा रहे हो, जैसे एग्जांपल देते हैं, तो आज आप खाना खा रहे हो, एक किलो आटा है, ये सारी चीजें उसने आपने खा लिया, लेकिन आपके घर में दस किलो आटा और आपने स्टोर करके रखा है, तो वो बफर हो गया। आगे समझ, बफर स्टॉक हो गया वो। तो अब ये बफर स्टॉक कैसे बनाया जाता है, ठीक है, कहां से लाते हैं बफर स्टॉक में फूड ग्रेन्स को स्टोर करने के लिए, कौन लाता है, तो ये तरह तरह के सवाल आ गए। अब अब ये तरह तरह के सवाल को हम खत्म करते हैं। तो क्या होता है देखो, Government with the help of Food Corporation India, मतलब गवर्नमेंट की एक बॉडी हो गई, एक ऑर्गेनाइजेशन हो गया FCI, Food Corporation of India. FCI का फुल फॉर्म ध्यान रखना है, वन मार्क्स में पूछा जाता है। तो government with the help of FCI, Food Corporation of India, procures food grains. Government क्या करती है, फूड ग्रेन्स को खरीद लेती है। अब ऐसा थोड़ी ना कि गवर्नमेंट अपने यहाँ कह सकते हैं कि, अ, पार्लियामेंट के अंदर खेती हो रही है और वहां फूड ग्रेन्स प्रोड्यूस हो रहे हैं और वो वही फूड ग्रेन्स को वो स्टॉक में रख रहे हैं। नहीं, गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट फूड ग्रेन्स को प्रोक्योर करती है। गवर्नमेंट प्रोक्योर्स फूड ग्रेन्स, ठीक है, वीट और राइस। तो गवर्नमेंट वीट और राइस खरीदती है किससे, from the farmers, surplus production. अब देखो मैंने कीवर्ड्स में लिखी सारी चीजें, मैं आपको इसको सम-, अ, समझाता हूं। क्या होता है, पंजाब हरियाणा में खूब प्रोडक्शन हुआ मान लो फूड ग्रेन्स का, सपोज वीट का, वीट और राइस ये कोरस ग्रेन्स है, ये हमारी स्टेपल डाइट का पार्ट है, हर इंसान को चाहिए रहती है डेली जो हमारी कंप्लीट डाइट होती है, तो वीट और राइस उसका एक क्या हो गया, एसेंशियल पार्ट हो गया। तो ऐसी फूड ग्रेन्स का खास करके स्टॉक बनाया जाता है जो बहुत एसेंशियल है। तो government with the help of Food Corporation, uh, Corporation of India procures food grains, government food grains खरीदती है वीट राइस फ्रॉम फार्मर्स। तो किसान उगाते हैं तो किसान से ही खरीदेगी। अब पंजाब हरियाणा में प्रोडक्शन एक्सेस हुआ है, बहुत ज्यादा प्रोडक्शन हुआ है, तो वो एक्सेस प्रोडक्शन को क्या करती है, गवर्नमेंट खरीद लेती, बोलती सब थोड़ी ना खा लोगे आप। तो क्या करती गवर्नमेंट, खरीद लेती, खरीद के फिर क्या करती, स्टोर करती है। स्टोर कहां करेगी, तो गवर्नमेंट प्रोक्योर करती है on a pre announced minimum support price या फिर एमएसपी। अब गवर्नमेंट खरीदती भी है ना तो गवर्नमेंट पैसा देती है, ऐसे फ्री में नहीं खरीदती गवर्नमेंट, गवर्नमेंट किसानों को पैसा देती है। अब वो तो अच्छी चीज है। अब उसमें अलग क्या आ गया, प्री अनाउंस्ड प्राइस, एमएसपी, ये क्या चीज है, ठीक है, ये क्या भला है, तो समझाते हैं। मतलब आप खेती करने वाले हो और आप जिस दिन बीज को बोने वाले हो, when you are going to sow the seed, ठीक है, उसी दिन आपको बता दिया जाएगा, उससे पहले ही प्री अनाउंस्ड, मतलब आपकी फसल कट के घर में नहीं है उसके पहले आपको पता है कि हाँ आपको इतने पैसे मिलेंगे, ठीक है। तो गवर्नमेंट ने अनाउंस कर दिया कि two thousand rupees per quintal wheat खरीदेंगे हम। तो आपको आपने कैलकुलेट कर लिया, अच्छा मेरे सौ क्विंटल वीट प्रोड्यूस होंगे तो सौ के, अ, टू थाउजेंड के हिसाब से टू लैक्स, ठीक है, तो टू लैक्स रुपीस के क्या मेरे वीट हो जाएंगे। तो गवर्नमेंट ऐसा फिक्स कर देती है कि हाँ आप ये फसल प्रोड्यूस करो, आपको इतना पैसा मिनिमम देंगे हम। तो गवर्नमेंट क्या करती है, प्री अनाउंस्ड प्राइस पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस रख देती है, ठीक है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस रख देती है और उसे एमएसपी कहा जाता है। मतलब कम से कम इत-, इतने तो लेंगे। तो किसान को पता है कि गवर्नमेंट हमें कम से कम दो हज़ार तो देगी, अगर कोई दो हज़ार से ज्यादा दे रहा है तो हम उसको बेच देते हैं हमारे गेहूं, नहीं तो फिर हम गवर्नमेंट को ही बेचेंगे ऐसा। तो गवर्नमेंट एक एमएसपी डिक्लेयर कर देती है। अब क्या करती है, तो गवर्नमेंट ने एफसीआई की मदद से प्रोक्योर कर लिया फ्रूट अ, फूड ग्रेन्स को मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, and purchased food grains are stored in granaries, और जो परचेस किया उसे ग्रेनरी में स्टोर किया जाता है, ठीक है। तो ये गवर्नमेंट का एक ऑफिसर है, ये किसान के पास गया, किसान से उसने फूड ग्रेन्स खरीदे, फूड ग्रेन्स को उन्होंने अच्छा पैसा दिया मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे, और फिर स्टोर कर लेंगे सारे फूड ग्रेन्स। अब ऐसा थोड़ी ना कि, अ, सब मिनिस्टर अपने अपने घर में रखेंगे फूड ग्रेन्स, तो वो एक ग्रेनरी में, एक वेयर हाउस में क्या करेंगे, एक वेयर हाउस में पूरे फूड ग्रेन्स को स्टोर कर लेंगे। आगे समझ में? तो ये पूरा एक सर्कल रहता है। अब सवाल आता है but why buffer stocks are created. अब ये बफर स्टॉक किसके लिए बनाया जाता है, हम इतना फूड ग्रेन्स को इकट्ठा क्यों कर रहे हैं? अब चैप्टर के नाम पे जाओ जरा, Food security मतलब हमारे पास अवेलेबिलिटी हो, असेसिबिलिटी हो, अफोर्डेबिलिटी हो, तो फूड ग्रेन्स अवेलेबल भी तो होना चाहिए, आपके पास एक स्टॉक भी तो होना चाहिए, तभी तो आप food security को इंश्योर कर पाओगे, ठीक है। तो इसलिए गवर्नमेंट खरीदती है। But why buffer stocks are created, तो अब ये बफर स्टॉक क्यों क्रिएट किए जाते हैं वो समझाते देखो आपको। मतलब आपने फूड ग्रेन्स आपके क्या कर लिए, आपने बहुत सारे स्टोर कर लिए, you have created buffer stock. The food grains in buffer stocks are distributed to deficit area and among the poorer strata of society. क्यों बनाया जाता है बफर स्टॉक? देखो क्या होता है, हमने देखा पंजाब हरियाणा में खूब प्रोडक्शन हुआ मान लो, लेकिन क्या राजस्थान में भी उतना प्रोडक्शन हो पाया वेस्टर्न राजस्थान में? नहीं, लेकिन लोग तो रह रहे हैं वहां पे, तो वहां के लोग खाना नहीं खाएंगे क्या? खाएंगे। तो गवर्नमेंट क्या करती है, जैसे यहां पे ज्यादा है यहां से खरीदा, स्टोर किया, जब जरूरत पड़ेगी तो जहां कम है वहां क्या कर देगी गवर्नमेंट, डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। तो गवर्नमेंट ये बफर स्टॉक का क्या करती है, the food grains in buffer stock are distributed to deficit area and among the poorer strata of society. तो जो पुअरर स्ट्रेटा है हमारी सोसाइटी का, उसके बीच में बांट दिए जाते हैं फूड ग्रेन्स। फ्री में नहीं बांटती गवर्नमेंट, पैसे लेती है, लेकिन the food grains are sold at the price much lower than the market price. यहां पे एक और चीज है, देखो आप इसको अगर समझोगे ना बफर स्टॉक को, तो ये बहुत सारी सोशल इश्यूज को आपको समझा देगा। थोड़ा सा ऑफ the topic जाके बताऊंगा, एक्स्ट्रा चीजें बताऊंगा, लेकिन काम की होगी। देखो क्या हो रहा है, पहली चीज तो आपने बफर स्टॉक बनाया, आपने food security को इंश्योर कर लिया, आपने इंश्योर कर लिया कि आपके देश में खाने की कमी नहीं होगी। क्यों? क्योंकि आपने एक्सेस प्रोडक्शन जहां हुआ था वहां से खरीद के ग्रेनरीज में स्टोर कर लिया है। अब आप क्या कर रहे हो, जो स्टोर किया है तो वो खाना आप लोग ही खाएंगे, ऐसा तो नहीं ना कि स्टोर किया तो जमीन खा जाएगी, वो इंसानों को ही देना होगा ना। तो आप क्या करते हो, दी फूड ग्रेन्स जो है, तो फूड ग्रेन्स बफर स्टॉक से डिस्ट्रीब्यूट कहां करते हो, जहां खाने की कमी है। ठीक है, तो जहां खाने की कमी थी आपने वहां खाना पहुंचा दिया। अब उन लोगों में भी कोई बहुत गरीब होगा, ठीक है, तो गवर्नमेंट क्या करती थी, food grains are sold at price much lower than the market price. जैसे मैं समझाता हूं, गवर्नमेंट ने क्या करा, टू थाउजेंड रुपीज क्विंटल के रेट पे गेहूं खरीदा है, मतलब, अ, पर केजी अगर देखें तो ट्वेंटी रुपीज केजी हो गया वीट, ठीक है, वीट ट्वेंटी रुपीज केजी में पड़ा है गवर्नमेंट को। अब गवर्नमेंट ने ग्रेनरीज में स्टोर किया, ट्रांसपोर्टेशन से लाए, वो सारी चीजें, तो गवर्नमेंट को और पच्चीस रुपए पड़ गया सारी कॉस्ट मिला के, पच्चीस रुपए केजी। अब क्या होता है, गवर्नमेंट उसी वीट को तीन रुपए केजी में बेच देती है, मान लो कहां पे बेचेगी, तो ये जो मैंने लिखा है ना, the food grains are sold at much lower price than the market price, और इस प्राइस को इशू प्राइस कहा जाता है, इतना समझ लो। तो गवर्नमेंट खरीदती है मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे और क्या करती है, बहुत कम कीमत पे, मार्केट प्राइस से कम कीमत पे तीन रुपए केजी में वीट को क्या कर दे रही है, बेच दे रही है, इशू प्राइस पे बेच दे रही है, ठीक है। तो गवर्नमेंट ऐसा क्यों करती है, मैंने कहा देखो बहुत सारे सोशल इश्यूज समझ में आएंगे आपको। तो ऐसा करने से गवर्नमेंट को दो फायदे, एक तो food security इंश्योर कर ली, दूसरा अपने देश में जो पॉवर्टी है तो पॉवर्टी को खत्म करने में गवर्नमेंट क्या कर रही है, यहां पे स्टेप ले रही है। गवर्नमेंट को पता है गरीबी खत्म करना है, तो कैसे खत्म करेगी गरीबी, तो जो सक्षम है वो क्या करेगा, वो मार्केट से खरीदेगा, और गवर्नमेंट को लग रहा है कि यार इन्हें सपोर्ट की जरूरत है, तो गवर्नमेंट खुद, अ, लॉस बियर करती है, बीस रुपए में खरीदती है लेकिन तीन रुपए में बेचती है। आगे समझ में? तो इस तरह से गवर्नमेंट क्या करती है, पॉवर्टी खत्म करने की कोशिश करती है, ठीक है। तो why does the government do so, तो आया समझ में, गवर्नमेंट ऐसा इसलिए करती ताकि वो जो रिक्वायर्ड पॉपुलेशन है जिसे जरूरत है इन चीजों की, ठीक है, पॉवर्टी एलिवेशन के लिए प्रोग्राम इंपॉर्टेंट है कि इस तरह से बफर स्टॉक बनाया जाए और उन्हें बेचा जाए। अब सवाल आता है बेचा कैसे जाता है, तो आप बोलोगे कि ऐसे बेच देते डायरेक्ट, नहीं, इतना आ, सिंपल नहीं है। सिंपल या फिर कह सकते हैं उसमें एक मैकेनिज्म जुड़ा हुआ है, वो मैकेनिज्म है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का। अब ये पीडीएस क्या है ये आपको नेक्स्ट वीडियो में समझाएंगे हम। मैंने बताया था food security दो डायमेंशन पे बेस्ड है। दो डायमेंशन कौन कौन से हैं? पहला buffer stock, I hope buffer stock clear हो गया कि क्या चीज है। अब हम पढ़ेंगे कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है, जिसे जिसे बफर स्टॉक से जोड़ के देखेंगे हम। क्लियर है? आ, तो I hope यहां तक किसी प्रकार के डाउट नहीं है। अगर किसी प्रकार के डाउट हैं, आना चाहिए वो डाउट, ठीक है, तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर पूछिएगा। Feel free to visit our official website Magnet Brains. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे what is the public distribution system. Public distribution system है क्या चीज? क्या पढ़ रहे थे हम? ब्रॉड हेडिंग को रिकॉल करो जरा। हम पढ़ रहे थे कि food security को कैसे इंश्योर किया जाता है हमारे देश में। अब food security को इंश्योर करने के लिए हम दो डायमेंशंस पे काम करते हैं। And what are those two dimensions? तो जो दो डायमेंशन है, इंपॉर्टेंट डायमेंशन है, वो कौन कौन सी है? पहली तो आप क्या कर रहे हैं, पहले आप बफर स्टॉक पे ध्यान दे रहे हैं, फिर दूसरा क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू बफर स्टॉक में जो आपने फूड ग्रेन्स स्टोर किए हैं उन्हें लोगों तक पहुंचा रहे हैं। सवाल ये आता है कि बफर स्टॉक में जो स्टोर किया है तो वो जरूरतमंद तक कैसे पहुंचाओगे? उसके लिए आपको एक पूरा सिस्टम चाहिए, एक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम चाहिए, ठीक है। और वो डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का काम करता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में, ठीक है। Both the things are not excluded from each other, ठीक है। आपको सेक्लूजन में नहीं देखना है, you are required to see both the things by interrelating. आप बफर स्टॉक को और पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को दोनों को जोड़ के देखो आपस में। जोड़ के कैसे कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में आपको अभी मैं जैसे एक ब्रॉड आउटलाइन दे दूं कि हाँ यहां से खाना डिस्ट्रीब्यूट होता है, फूड ग्रेन्स डिस्ट्रीब्यूट करते हो, लेकिन फूड ग्रेन्स ऊपर से थोड़ी ना आएंगे, वही फूड ग्रेन्स जो आपने स्टोर किए कहां पे, बफर स्टॉक में। तो दोनों चीजों को कहीं ना कहीं एक बॉडी संभालेगी। वो जो एक बॉडी है वो कौन है? एफसीआई है, फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया he procure करती है। अब वो प्रोक्योर करने के बाद क्या होता है, food corporation of India distributes the food to the needy through government regulated ration shops. आया समझ में? अब देखो, how is the food distributed to the needy? कोई भी पहुंच जाएगा राशन शॉप पे, लाओ भैया खाना दे दो, ठीक, फूड ग्रेन्स दे दो, मुझे जरूरत है। अब हमें कैसे पता चलेगा कि ये जरूरतमंद है या नहीं है, तो उसके लिए भी आगे कहानी है। बाकी होता क्या है, तो नीडी जो रिक्वायर, मतलब आ, कह सकते हैं कि ट्रू बेनिफिशियरी है, जिसको सच में उस चीज की मदद होना चाहिए, जिसको सच में उसका बेनिफिट मिलना चाहिए, वो हम आइडेंटिफाई करते हैं, आ, मतलब food corporation of India with the help of government, ठीक है। तो वो आइडेंटिफाई किया जाता है उन लोगों को, उन लोगों को कार्ड्स दिए जाते हैं, अभी पढ़ेंगे हम आगे, ठीक है। और गवर्नमेंट फिर क्या करती है, गवर्नमेंट फूड कॉर्पोरेशन इंडिया की मदद से वही सारे फूड ग्रेन्स को डिस्ट्रीब्यूट करती है लोगों तक थ्रू The government regulated ration shops, ration shops या फिर राशन की दुकान सुना होगा आपने, तो हर वार्ड में, हर लोकेलिटी में क्या होता है, एक राशन शॉप होता है, ठीक है, एक राशन की दुकान होती है। अब यहां से क्या होता है, तो जो बफर स्टॉक में फूड ग्रेन्स को स्टोर किया था उन्हीं फूड ग्रेन्स को पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू ये शॉप्स स्टैब्लिश की जाती है और इन शॉप्स के थ्रू क्या किया जाता है, लोगों तक पहुंचाया जाता है, ठीक है। इस चीज को प्रैक्टिकल देखना, बुक में पढ़ लिया आपने, बहुत अच्छी बात है। अब जरा ऑब्जर्व करना आपके वार्ड में कहां पे राशन शॉप है, किस दिन मंगलवार के दिन क्या देते हैं वो, ठीक है, बुधवार के दिन क्या देते हैं, सर डे फिक्स कर दिया, टाइम फिक्स कर दिया, लोग लाइन में खड़े हैं तो क्या सभी को एक ही रेट पे देते? नहीं, जिसके पास में अलग अलग तरह के कार्ड अभी देखेंगे तो कार्ड पे डिपेंड करता है कि आपको कितने रुपए में क्या सामान मिलेगा, अनलिमिटेड मिल जाता है क्या नहीं, उसमें भी क्वांटिटी फिक्स होती है। तो ये सारी चीजें होती है, आया ना समझ में? तो I hope आप समझ पाए कि जो बफर स्टॉक में आपने स्टोर किया था उसको आप लोगों तक चैनलाइज कैसे करोगे। तो food corporation India, food corporation of India with the help of ration shops distributes the food grains to the people, ठीक है। And this whole system is known as public distribution system, और ये पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम कहलाता है। मतलब आपको खाना डिस्ट्रीब्यूट करना है ना पब्लिक में, तो वो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम हो गया। अब यही राशन शॉप्स जो होती है, तो these ration shops जहां पे गवर्नमेंट इशू प्राइस पे सेल करती है प्रोडक्ट्स को, तो ration shops are known as fair price shops, ठीक है। इन्हीं राशन शॉप्स को फेयर प्राइस शॉप्स भी कहा जाता है। फेयर प्राइस शॉप्स क्या है, गोरी दिखती क्या दुकानें? नहीं, फेयर प्राइस शॉप इसलिए क्योंकि यहां पे जो दाम लगाया जाएगा आपको, जो कीमत, जिस कीमत पे देंगे फूड ग्रेन्स, वो बहुत फेयर होता है, बहुत जस्ट होता है, ठीक है। जैसे तीन रुपए किलो चावल, गेहूं, ये सारी चीजें होती है ना, तो वो बहुत क्या होता है, कम होता है, इस कारण से उसे फेयर प्राइस शॉप कहा जाता है। Any family with a ration card can buy a stipulated amount of these items, ठीक है। Stipulated amount of these items में क्या जाएगा, जैसे 35 केजी ऑफ ग्रेन्स। क्या होता है कि आपके पास जो कार्ड है, तो कार्ड होना जरूरी है, कोई भी नहीं जा सकता है, तो कार्ड है आपके पास में, अब उस कार्ड के बेसिस पे आपको एक फिक्स्ड, एक स्टिपुलेटेड अमाउंट ऑफ ग्रेन्स मिलेगा। उसमें आपको जैसे क्या हो जाएगा, आ, सारा जो आइटम्स मिलने वाले तो उसमें 35 केजी ग्रेन्स बोल दिया हर मंथ, ठीक है, five के, five litres of kerosene oil हो गया, फिर उसके बाद में 5 केजी ऑफ शुगर, तो इस तरह से फिक्स कर दिया अमाउंट, क्या इतना इतना सामान आपको देने वाले हैं। Every month from the nearby ration shop, तो हर महीने इस तरह से आपको आपके जो आसपास की राशन शॉप है वहां पे जाना है, ऐसे ही नहीं चले जाए उठ के, ठीक है, राशन कार्ड लेके जाना होता है और फिर लोगों को मिलता है। अब ये राशन कार्ड की इतनी इंपॉर्टेंस क्यों है, ठीक है, तो राशन कार्ड की इतनी इंपॉर्टेंस इसलिए क्योंकि देखो there are three kinds of ration cards, ठीक है, तीन तरह के राशन कार्ड है। Antyodaya cards for the poorest of the poor, जो बहुत ज्यादा गरीब है उनके लिए अंत्योदय कार्ड बना दिया। फिर BPL card for those below poverty line, अब जो बिलो पॉवर्टी लाइन है, हमने पॉवर्टी लाइन पढ़ी थी इकोनॉमिक्स में इसी साल, तो पॉवर्टी लाइन से नीचे जो लोग हैं उनके लिए बीपीएल कार्ड, और फिर APL card for all others, तो जितने भी लोग हैं बाकी बचे, बाकी बचे सारे आधे इधर आधे उधर, बाकी सारे मेरे पीछे, इस तरह से, ठीक है। तो आधे लोगों को क्या होता है, मतलब जो जितने भी लोग बचे उनको अबव पॉवर्टी लाइन कार्ड बना दिया जाता है। और इस तरह से क्या होता है कि अब गवर्नमेंट ने आइडेंटिफाई कर लिया कि हाँ ये तीन कैटेगरी के लोग हैं। ये जो सिस्टम है ना, ये over the period of time क्या होता है, चेंज होता आया है। तो अभी हम जब आगे पढ़ेंगे current status of public distribution system तो आपको और कंसेप्चुअल क्लैरिटी मिल जाएगी उस पर। बाकी अभी ध्यान रखना कि सबसे ज्यादा फायदा जैसे अंत्योदया को मिल जाएगा, Antyodaya card holders, poorest of the poor, फिर बीपीएल को मिल जाएगा और फिर एपीएल को मिलेगा। तो इस तरह से पूरा सिस्टम ऑपरेट होता है। ये होता है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम। आगे देखो क्या है, अब introduction to rationing was introduced after the Bengal famine of 1940s। जब हमारे यहाँ बंगाल फेमाइन आती है, टू बी मोर स्पेसिफाई, स्पेसिफिक 1943, 1943 में बंगाल फेमाइन के बाद में क्या होता है, राशनिंग सिस्टम को इंट्रोड्यूस किया गया हमारे देश में कि यार गवर्नमेंट ने देखा कि अगर हम food security इंश्योर नहीं करेंगे तो लोग भूखे मर जाएंगे, तो गवर्नमेंट ने स्टेप किया उसके अंदर और गवर्नमेंट ने बफर स्टॉक्स बना, वगैरह मेंटेन करना है, सारी चीजों पे फोकस करना स्टार्ट किया ताकि लोगों के पास में क्या रहे, खाने की कमी से किसी की मृत्यु ना हो, food security को इंश्योर कर पाए हम, ठीक है। तो ये लाया गया बंगाल फेमाइन के बाद में और राशनिंग सिस्टम वॉज रिवाइव्ड, तो आजादी मिल गई और आजादी मिलने के बाद में फिर हमारी कंडीशन बहुत बुरी हो गई। तो वहां पे क्या होता है कि राशनिंग सिस्टम को रिवाइव किया गया in the wake of an acute food shortage during 1960s prior to the Green Revolution. 1916 तक, सिक्सटीज तक क्या हुआ था, ग्रीन रेवोल्यूशन नहीं आया अभी हमारे देश में। देखो पूरी सीक्वेंस समझना, क्या होता है कि बंगाल फेमाइन से हमें एक हादसा हुआ, ठीक है, धक्का लगा थोड़ा सा, तो हमने सोचा कि नहीं नहीं खाना इंश्योर करना पड़ेगा, तो हमने क्या किया, राशनिंग सिस्टम को इंट्रोड्यूस कर लिया, थोड़े दिन ठीक चला। फिर क्या होता है, फिर फेमाइन जैसी सिचुएशन डेवलप होती है, एक्यूट फूड शॉर्टेज डेवलप होती है, मतलब फेमाइन नहीं आती एग्जैक्टली, खाने की कमी होती है हमारे देश में, ठीक है। नाइनटीन सिक्सटीन के, सिक्सटीज के टाइम पीरियड पे जब हम अमेरिका के पास जाते हैं उधार मांगने कि हमें फूड ग्रेन्स दे दीजिए, ठीक है, तो prior to the green revolution, ये ग्रीन रेवोल्यूशन के पहले तो हमने फिर सोचा कि यार राशनिंग सिस्टम को क्या करना होगा, रोबस्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। And due to high incidence of poverty levels, फिर हमने देखा क्या कि खाने की कमी है, लोग गरीब भी हैं बहुत ज्यादा, तो उनके पास पैसा भी नहीं होता, जब महंगी होती चीजें तो तब नहीं खरीद पाते हैं, स्टारवेशन फेमाइन वाली सिचुएशन डेवलप होने लगती है। तो due to high incidence of poverty levels as reported by NSSO, NSSO का फुल फॉर्म आप कमेंट सेक्शन में बताएंगे, मैं पहले भी बता चुका हूं, और एनएसएसओ का काम क्या होता है ये भी बताएंगे आप, ठीक है। तो पॉवर्टी को देखते हुए, इन सारी चीजों को देखते हुए एनएसएसओ के डेटा के हिसाब से, ठीक है, three important food intervention programs were introduced. तो हमने ये इंश्योर किया कि गरीबी भी खत्म हो जाए, गरीबी खत्म करके सबसे पहला काम है कि लोगों का पेट भर जाए। तो हमारी कंट्री में तीन फूड इंटरवेंशन प्रोग्राम्स लाए गए थे। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो कि पहले से था उसे और रिवाइज किया गया, रिवैम्प किया गया, थोड़ा और मजबूत किया गया, ठीक है, नाइनटीन सेवेंटीज के टाइम पे। इंटीग्रेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम तो हम पढ़ ही रहे हैं। इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज, इन चीजों पर भी फोकस किया गया वही नाइनटीन सेवेंटीज के टाइम पीरियड पे। तो इसमें क्या होता है, जीरो टू सिक्स ईयर्स के जो चाइल्ड रहते हैं उनके डेवलपमेंट पे फोकस किया गया। यह प्रयास किया गया कि एक सशक्त नींव बनाओ, एक मजबूत फाउंडेशन देंगे, हमारे बच्चे जब स्ट्रांग रहेंगे तो ये बच्चे कल बड़े होंगे, देश बनाएंगे। तो इस कारण से इंटीग्रेटेड चाइल्ड डेवलपमेंट सर्विसेज में बच्चे, प्रेग्नेंट वुमेन, इन सारी कैटेगरीज पे क्या किया गया, ध्यान दिया गया कि इनका डेवलपमेंट हो सही।
फिर क्या होता है, फिर फूड फॉर वर्क प्रोग्राम लाया गया। ये भी इंटरेस्टिंग चीज है, मतलब देखो गरीबी भी थी, भुखमरी भी थी, तो उस समय उन्होंने बोला कि लोगों को काम दो और काम के बदले पैसा दो, पैसे से खाना ले लेंगे। तो इस तरह से फूड फॉर वर्क, तो काम देना चालू किया गया, ठीक है। इसमें जैसे policy over the period of time extend होते गई और आज इसका फूड फॉर वर्क प्रोग्राम का अगर आप लेटेस्ट वर्जन देखोगे तो मनरेगा है वो, ठीक है। तो इस तरह से ये कुछ तीन प्रोग्राम्स लाए गए थे। कब ये तीन प्रोग्राम लाए गए थे? Three important programs for food intervention, ठीक है, फूड इंटरवेंशन प्रोग्राम थे ताकि हमारे देश में जो गरीबी है, जो भुखमरी, उसे खत्म किया जा सके। At present there are several poverty alleviation programs, poverty alleviation programs और इनके बहुत सारे एडवांटेजेस। जैसे आप देखें हम तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम है, मिड डे मील स्कीम है, ठीक है। तो ये तो ये स्पेसिफिकली फूड ओरिएंटेड स्कीम्स है। इसके साथ साथ में क्या है, बहुत सारे जैसे हमने देखा target, targeted anti poverty programme है, तो उन सारी चीजों की मदद से अब क्या किया जा रहा है, उन सारी चीजों की मदद से गरीबी हटाई जा रही है। गरीबी हटेगी तो अपने आप food security इंश्योर कर पाएंगे ना, तो वो सारी चीजें की जा रही है। I hope आपको रिलेशन समझ में आया कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या है, बफर स्टॉक क्या है। एक बार फिर से रिकॉल करवा दूं मैं तो हम अगर स्टार्ट करें, एफसीआई एक इंपॉर्टेंट चीज हो गई, प्रोक्योरमेंट एक इंपॉर्टेंट चीज हो गया, एमएसपी एक इंपॉर्टेंट चीज हो गया, इशू प्राइस एक इंपॉर्टेंट हो गया और ग्रेनरीज में स्टोर किया जाता है। यहां तक हुआ। उसके बाद में फिर राशन शॉप्स, राशन कार्ड्स, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट। तो जब भी आप आंसर लिखते हो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का या फिर बफर स्टॉक का, तो ये कीवर्ड्स हैं, इन्हें इंक्लूड करना ही करना है। क्लियर है? I hope concept यहां तक क्लियर है। किसी प्रकार के डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक पढ़ेंगे। देखो मैं इस पे जोर क्यों दे रहा हूं, क्योंकि समझाता हूं। अभी तक आपने क्या किया, अभी तक आपने food security को समझा हर डायमेंशन पे कि क्यों जरूरी है, कैसे करोगे, क्या करोगे, इंडिया में क्या सिस्टम है, public distribution system, buffer stock, तो सब कुछ फैक्चुअल पढ़ा एकदम, ठीक है, कंसेप्चुअल फैक्चुअल दोनों चीजों में समझ लो। अब ये जो चीजें पढ़ेंगे हम, current status of public distribution system, तो ये जो बच्चे कॉम्पिटिटिव्स की तैयारी कर रहे हैं या फिर कह सकते हैं क्या कि थोड़ा सा एक जनरल अवेयरनेस वाली बात जो है, तो वो यहां पे आपको मिलेगी, ठीक है। तो हम देखेंगे अभी करंट में भी इतना करंट नहीं क्योंकि बुक पुरानी है और भी अपग्रेडेशन हुआ है बहुत सारा, लेकिन हम देखेंगे आपकी बुक के हिसाब से नया नया सिस्टम, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम आ गया, आपने देखा, ठीक है। हमने हमारी कंट्री में food security इंश्योर करने के लिए पब्लिक, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम ले आए, लेकिन इसमें टाइम टाइम पे, जैसे मैंने आपको पिछले लेक्चर में भी बताया क्या कि टाइम टाइम पे चेंजेस आए, अपग्रेडेशन हुआ है, तो वो क्या क्या हुआ है वो समझने वाले हम इस वीडियो लेक्चर में। I hope आप सभी लोगों के पास में टेबल है आपकी बुक पर, ठीक है। अब ये टेबल लेकर बैठना है अपने पास में और उसका साथ साथ में टैली करते चलना है। देखो क्या होता है, तो public distribution system initially the PDS coverage was universal. ये क्या बोलना चाह रहे हैं, तो जब पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन लॉन्च किया गया तो 1992 तक पीडीएस की जो कवरेज थी, कवरेज जो थी तो वो यूनिवर्सल थी, मतलब हर इंसान को पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में क्या मिल रहा था, खाना मिल रहा था, ठीक है। दो रुपए two point three four rupees KG में वीट मिल रहा था और राइस मिल रहा था 2.89, तो ये सबको मिल रहा था, ठीक है, आगे समझ में, जितना चाहिए उतना ले लो। तो उस तरह से पहले 1992 तक ये सिस्टम था पीडीएस, जो जनरल पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था। फिर क्या होता है इन 1992, 1992 के बाद से क्या होता है, revamped public distribution system RPDS लाया गया, revamped public distribution system targeting remote and backward areas. तो अब ये रिवैम्प्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो लाए, आरपीडीएस लाए जो, तो इसमें क्या हुआ, अब इसमें 1992 के बाद से लाए तो इसमें बैकवर्ड ब्लॉक्स पे फोकस किया गया। बैकवर्ड ब्लॉक्स पे कैसे फोकस किया गया ये समझाता हूं मैं आपको। बैकवर्ड ब्लॉक्स मतलब जो आपकी कंट्री का पिछड़ा क्षेत्र है, तो पूरी कंट्री में 1700 ब्लॉक्स जो थे, डिस्ट्रिक्ट के अंदर ब्लॉक्स होते हैं, तो जैसे तहसील हो गई एक एग्जांपल, ठीक है, तो वहां पे क्या किया जाता है कि अब तहसील वगैरह को आइडेंटिफाई किया गया। अब तहसील वगैरह को आइडेंटिफाई करने के बाद में रिवैम्प्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में उन बैकवर्ड ब्लॉक्स में क्या किया गया, फूड ग्रेन्स को डिस्ट्रीब्यूट किया गया। यहाँ पे क्या है कि 20 KG of food grains per family, एक कार्ड होल्डर को 20 किलोग्राम तक का फूड ग्रेन दिया जाने लगा। और रेट क्या रखा गया है, ठीक है, रेट रखा गया है 2.80 और 3.77 for wheat and rice respectively. तो इस तरह से क्या होता है, इस तरह से अगर आप देखोगे तो रिवैम्प्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन में जो बैकवर्ड ब्लॉक्स थे तो उन्हें क्या किया गया, बैकवर्ड ब्लॉक्स को थोड़ा सा और सहूलियत दी एक तरह से कह सकते हैं, या फिर वहां पे ज्यादा फोकस किया गया है कि गरीबी अब हमने पूरे देश में लगभग लगभग कम कर दी है, तो अब रिवैम्प्ड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन आरपीडीएस जो था तो उसका ऑब्जेक्टिव ये था। क्वेश्चन 1 मार्क्स में, 3 मार्क्स में ऐसे आते हैं कि explain the objective of RPDS, clear. फिर उसके बाद क्या होता है, फ्रॉम जून 1997, जून 1997 से क्या होता है, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पे फोकस किया गया है। अब देखो ये शब्द बता रहा है टारगेटेड, हमने एंटी मतलब क्या देखा है, टारगेटेड एंटी पॉवर्टी प्रोग्राम्स देखे थे, टारगेटेड पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स देखे थे, जिसमें आप स्पेसिफिकली किसी प्रकार की चीज को खत्म करने की कोशिश कर रहे हो। तो यहां पे क्या किया गया, जून 1997 से टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम लाए, जिसमें क्या होता है, targeting the poorer, targeting the poor in all areas. तो अब यहां पे आप क्या कर रहे हो, आप सबको नहीं दे रहे हो फूड ग्रेन्स या फिर सबको बेनिफिट्स नहीं दे रहे हो, यहां पे आप टारगेट कर रहे हो कि हाँ इस ब्लॉक में बैकवर्ड ब्लॉक है, लेकिन बैकवर्ड, बैकवर्ड ब्लॉक में भी जो गरीब है उसे हम क्या देंगे, एडवांटेजेस देंगे। तो वहां पे क्या होता है, देखो समझना इस चीज को, तो ये जो टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम था 1997 जून से इंप्लीमेंट किया गया, पुअर एंड नॉन पुअर, तो यहाँ पे आपने टारगेट बना दिया कि बिलो पॉवर्टी लाइन होंगे कुछ, कुछ अबव पॉवर्टी लाइन होंगे। तो दिखती बात है कि आप ज्यादा एडवांटेजेस किसको देंगे, बिलो पॉवर्टी लाइन को। वही चीज हो रही है देखो, तो यहाँ पे क्वांटिटी जो थी तो 35 केजी ऑफ फूड ग्रेन्स पे कर दी क्वांटिटी, और बिलो पॉवर्टी लाइन जो है तो बिलो पॉवर्टी लाइन वाले कैटेगरीज को फोर्टी, सॉरी वीट जो है तो 4.15 रुपीज में और राइस 5.65 रुपीज में दिया जाने लगा, ठीक है, बिलो पॉवर्टी वाले आ, जो कैटेगरी थी। और अबव पॉवर्टी लाइन वाली जो कैटेगरी थी उन्हें थोड़ा सा महंगा दे रहे थे, तो 6.10 और 8.30 for wheat and rice respectively. तो इस तरह से क्या हो रहा है, इस तरह से आप देखोगे तो टारगेटेड में आपने टारगेट कर लिया कि गरीबों को और क्या देना है, सहूलियत देना है थोड़ी सी। क्लियर है? अब इसके साथ साथ में और क्या चीजें होती है देखो, तो फर्दर इन 2000 एंड 2002, ठीक है, इन दो सालों में क्या होता है, two special schemes were launch, दो स्पेशल स्कीम्स लॉन्च की गई है, अंत्योदय अन्न योजना, ठीक है, और अन्नपूर्णा अन्न योजना, ये दो स्कीम्स लाए गए हैं, ठीक है। अब ये अंत्योदय और अन्नपूर्ण, अंत्योदय अन्न योजना और अन्नपूर्णा अन्न योजना जो है तो किसके लिए लाई गई? अंत्योदय अन्न योजना लाई गई है पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, जो बहुत गरीब है उन लोगों के लिए, और उसके बाद में अन्नपूर्णा अन्न योजना जो है तो ये इंडिजेंट सीनियर सिटीजन्स के लिए, ठीक। अब इंडिजेंट मतलब एल्डरली, जो बुजुर्ग हो चुके हैं। समझना भी यहाँ पे इस चीज को, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में क्यों पढ़ रहे हैं, क्योंकि जो दोनों स्कीम्स थी गवर्नमेंट ने स्कीम अनाउंस कर दी है और स्कीम के जो बेनिफिट्स हैं, तो benefits the two schemes was linked with the existing network of public distribution system. तो जो दोनों स्कीम्स में जो भी फैसिलिटीज दी जाएगी, जो मैं आपको भी बताऊंगा, तो दोनों स्कीम्स की फैसिलिटीज कहां से प्रोवाइड करेंगे, तो जो existing network of public distribution system है, ठीक है, तो उस उन पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के थ्रू, उन राशन शॉप्स के थ्रू ही इन स्कीम्स के अंतर्गत आने वाले ये जो लोग हैं, ठीक है, पुअरेस्ट ऑफ द पुअर और इंडिजेंट सीनियर सिटीजन्स, इन्हें एडवांटेज मिलेगा। अब दोनों स्कीम्स और कैसे मिलता है वो समझाता हूं। उसके पहले क्या एक बार फिर से recall, public distribution system over the period of time बदलता चले गया। रिवैम्प्ड में क्या किया उन्होंने, बैकवर्ड ब्लॉक्स को डिसाइड किया, फिर टारगेटेड में आपने above poverty below poverty line कर दिया। फिर दो स्कीम आती है आपकी, अंत्योदय अन्न योजना और अन्नपूर्णा अन्न योजना, इन्हें आपने लिंक किया पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के साथ में, और दोनों स्कीम जो है तो स्पेसिफिक ग्रुप ऑफ पॉपुलेशन के ऊपर फोकस करती है। क्या एडवांटेज हुआ उसका, एडवांटेज देखो, तो अंत्योदय अन्न योजना जो 2002 में लाई गई, ये पुअरेस्ट ऑफ द पुअर, जो बहुत गरीब जिन्हें आइडेंटिफाई किया गया, ठीक है, वन करोड़ पॉपुलेशन थी पूरी कंट्री की पॉपुलेशन में से, जो वन करोड़ पॉपुलेशन आइडेंटिफाई की गई है उन्हें एडवांटेज देता था। तो यहाँ पे 35 केजी ऑफ फूड ग्रेन्स मिलेगा, प्राइस टू रुपीज और राइस के लिए मतलब वीट के लिए टू रुपीज और राइस के लिए थ्री रुपीज, तो ये बहुत सस्ते में दिया जा रहा है, ठीक है, अंत्योदय अन्न योजना के अंदर। फिर क्या होता है, जो अन्नपूर्णा स्कीम है, तो अन्नपूर्णा अन्नपूर्णा अन्न स्कीम, अन्नपूर्णा अन्न स्कीम प्रोग्राम जो भी है, ठीक है, अन्न योजना सॉरी, तो उसमें क्या हो रहा है, उसमें इंडिजेंट सीनियर सिटीजन्स जो एल्डरली सीनियर सिटीजन्स हैं उन्हें ten KG of food grains दिया जा रहा है। अब ये क्या हो रहा है, तो ये फ्री में दिया जा रहा है, मतलब आपके पास जो कार्ड है तो उस कार्ड में अगर आप आते हो अन्नपूर्णा अन्न योजना के अंदर या फिर अन्नपूर्णा स्कीम के अंदर आते हो, तो वहां पे आपको क्या करना होगा, वहां पे आपको कार्ड दिखाना, बोलना कि मैं इस स्कीम का बेनिफिशियरी हूं, तो आपको 10 KG of food grains free of cost मिलेगा। और अन्नपूर्णा में क्या, अन्नपूर्णा में ये मिल रहा है, और अंत्योदया में क्या हो रहा है, पुअरेस्ट ऑफ द पुअर हो, अंत्योदया से सबसे लास्ट में खड़े हो, तो उस हिसाब से आपको 35 केजी ग्रेन्स मिलेगा, फ्री में नहीं मिलेगा लेकिन इस रेट पे मिलेगा। तो ये हमारे पास में कब तक की कहानी है, 2002 तक की अगर देखें। इसके बाद में और भी चेंजेस आए, जैसे अगर अगर अभी देखोगे तो आप विडोज हो गया, ठीक है, उसके बाद में क्या हो गया, विकलांग जो हो गए, तो इन लोगों को फ्री में आज भी क्या मिल रहा है, फूड ग्रेन्स मिल रहा है। तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में और भी इंप्रूवमेंट आया है, पेंशन मिल रही है, ये सारी चीजें। तो पेंशन खैर अलग पार्ट हो गया, बाकी ये एक बेसिक आइडिया मैंने आपको बताया। और क्या है, तो जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट, ठीक है, एनएफएसए, एक एक्ट भी लाया गया है 2013 में। अब इसमें प्रायोरिटी हाउस होल्ड्स को क्या दिया जा रहा था, 5 KG per person per month food grains दिया जा रहा है। वीट और राइस जो है तो दो और तीन रुपए में, और कोरस ग्रेन्स जैसे बाजरा, रागी, ये सारी चीजें एक रुपए में दिया जा रहा है। तो अब इन दोनों को समझते जरा, नेशनल फूड सिक्योरिटी, और ये तो मैंने आपको अन्नपूर्णा योजना तो बता दी कि बुजुर्गों के लिए है, उनको फ्री में दिया जाएगा, और अंत्योदय अन्न योजना जो है ए ए वाई, तो उसे और समझाते हैं। देखो तो the national food security act 2013, ठीक है, ये जो नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट लाया गया था 2013 में, तो act provide for food and nutritional security life at affordable price, ठीक है। अफोर्डेबल प्राइस मतलब क्या है कि ऐसे प्राइस पे हम देंगे गरीबों को खाना जिसपे क्या हो, जिसपे हर इंसान खरीद सके। क्योंकि फूड सिक्योरिटी का मैंने आपको बताया था एक डायमेंशन अफोर्डेबिलिटी भी है, सिर्फ आप खाना अवेलेबल करवा दोगे उतना काफी नहीं है ना, वही चीज रहती है। तो इसमें क्या हो रहा है, इसमें देखो under this Act, 75% of the rural population and 50% of the urban population have been categorized as eligible household for food security. तो इस एक्ट के चलते आप इतनी इतनी परसेंट पॉपुलेशन को कैटेगराइज कर दे रहे हैं to be eligible for food security. मतलब आपको फूड ग्रेन्स जो है बहुत आ, कम दामों पे, मतलब जो कम दाम है तो वो ये सेट किया गया है, दो रुपए, तीन रुपए, एक रुपए, इस पे मिला जाएगा, ठीक है। तो आपने एक बड़ी मास को क्या कर लिया, अपने अंदर इंक्लूड कर लिया, 75%, 50%, आपने एक बड़े सेक्शन को इंक्लूड कर लिया नेशनल फूड सिक्योरिटी के अंदर। क्लियर। आगे अगर देखें तो अंत्योदय अन्न योजना जो है तो ये दिसंबर 2000 में लॉन्च की गई थी, और इस स्कीम में होता क्या है, one crore of the poorest identify कर लिया गया कि कौन सबसे ज्यादा गरीब है, एक करोड़ पॉपुलेशन, पूरी पॉपुलेशन में से एक करोड़ सबसे गरीब लोग निकाल लिए गए, ठीक है। अब फिर इसमें क्या किया जा रहा था, देखो टारगेटेड में हमने ये भी देखा था कि टारगेटेड में आइडेंटिफाई कर लिया बिलो पॉवर्टी लाइन, और उस बिलो पॉवर्टी लाइन में भी मैंने आपको अभी बताया था तीन तरह के कार्ड है, एक अंत्योदया कार्ड है, ठीक है। तो बिलो पॉवर्टी लाइन में भी जो सबसे गरीब है उन्हें अंत्योदया कंसिडर किया गया। फिर इन्हें क्या किया गया, 25 किलोग्राम्स ऑफ फूड ग्रेन्स दिए जाते थे, were made available to each eligible family at highly subsidised rate. Highly subsidised rate मतलब two rupees per KG for wheat and three rupees per KG for rice. उसके बाद में क्वांटिटी जो है तो पहले कितना दिया जा रहा था, 25 किलोग्राम, तो क्वांटिटी को बढ़ा के 35 किलोग्राम कर दिया गया है अप्रैल 2002 से। उसके बाद में क्या है, एडिशनल 50 लाख बीपीएल फैमिली, तो पहले वन करोड़ पॉपुलेशन का शेयर रखा था, फिर उसको और बढ़ा के 50 लाख लोग और ऐड कर दिए, फिर उसको टू करोड़ फैमिलीज कर दिया। तो इस तरह से अंत्योदया में आप जो सबसे नीचे हैं उन लोगों को सबसे ज्यादा बेनिफिट्स दे रहे हो, as simple as that. I hope आपको ये रिलेवेंट, मतलब इस डेटा की रिलेवेंस समझ में आई है कि कितना इंपॉर्टेंट है। आपको पूरा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जो हमने अभी तक थ्योरी पढ़ा था तो उसका ग्राउंड रियलिटी बताइए कि कैसे वो इवॉल्व हो रहा है, what is the current status of public distribution system. I hope concept, data, सारी चीजें रेलेवेंट है। अभी भी किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.
Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे advantages of public distribution system. देखिए, पिछले वीडियो तक सारी चीजें हो गई है, सारी चीजें हो गई इन द सेंस सब कुछ, buffer stock, public distribution system, India में क्या सीन है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का, ठीक है, करंट स्टेटस, तो उन सारी चीजों को हम देख चुके हैं। अब हमें ये देखना है, आपने पब्लिक मतलब आपने गाड़ी खरीदी, गाड़ी खरीद ली, पैसे दे दिए, इंस्टॉलमेंट चुका दी, सब कुछ चला भी ली एक साल, ठीक। अब आप क्या करोगे, उसको एनालाइज करोगे कि गाड़ी सही है गलत है, वो सारी चीज। तो वैसे हमारे यहाँ जो पॉलिसीज बनी है, पॉलिसीज बन गई, इंप्लीमेंट हो गई है, ठीक है, एडवांटेज जिसको मिलना था उसको एडवांटेज मिल गया, सब कुछ हो गया है। अब लेकिन हमें ये देखना है कि वो पॉलिसी कितनी सक्सेसफुल रही है, क्या उसके चैलेंजेस है उसके सामने, क्या वो फेलियर है, क्या वो एक सक्सेसफुल पॉलिसी है, इस तरह से अब हम एनालाइज करेंगे। तो एनालाइज वाले पार्ट में अगर हम देखें, देखो अब आपको यहाँ पे से टॉपिक वाइज में वीडियो बताते चल रहा हूं। Topic wise in the sense कि क्वेश्चन बनेगा इस टॉपिक पे, what are the advantages of public distribution system, direct question बनेगा। तो अब हम क्या करेंगे, एडवांटेजेस इस वीडियो लेक्चर में समझेंगे, फिर चैलेंजेस क्या हो सकते हैं, चैलेंजेस को आगे समझेंगे, ठीक है, ताकि क्वेश्चन ओरिएंटेड वीडियो लेक्चर, एक वीडियो लेक्चर देखो, एक क्वेश्चन पक्का करो कि हाँ ये इस टॉपिक पे से क्वेश्चन आया तो आपके तीन नंबर पक गए, तीन नंबर पे क्वेश्चन आएगा सीधे, what are the advantages of public distribution system. आइए समझते हैं। देखो तो an effective instrument in stabilizing price and making food available to consumers at affordable prices. Public distribution system का एडवांटेज सबसे बड़ा क्या है? An effective instrument in stabilizing prices. Prices को स्टेबलाइज कर देता है प्रोडक्ट्स के। कैसे? देखो क्या है कि गवर्नमेंट ने खरीद लिया खाना और बोल दिया कि हम तीन रुपए में बेच रहे हैं, दो रुपए में बेच रहे हैं। तो अब क्या है कि अब गरीब को उस परेशानी को फेस नहीं करना पड़ेगा कि यार कीमत बढ़ गई है तो उसका बजट गड़बड़ा गया। आगे समझ में? तो stabilizing prices and making food available to consumers. तो कंज्यूमर्स जो है उन्हें पता है कि हाँ उनका बजट है कि यार हमें महीने के सौ रुपए हमारा खाना फूड ग्रेन्स खरीदने पे लगाना है, तो उन्हें पता है कि सौ ही रुपए लगेंगे। ऐसा नहीं है कि जैसे आप प्याज के भाव देखते हो क्या कि विंटर्स वगैरह आते आते जब स्टॉक नहीं रहता है अनियन का, तो उस समय पे प्राइस क्या हो रहे हैं, आसमान छू रहे हैं, सेब के बराबर हो गए, ठीक है। तो वो चीज नहीं है, आप क्या करते रहो, प्राइस को फिक्स कर दे रहे हो, you are stabilizing the prices and making food available to consumers at affordable price, ठीक है। तो ये पहला एडवांटेज हो गया। I hope समझ में आया कि पहला एडवांटेज क्या है, स्टेबलाइजेशन ऑफ प्राइसेस। अगला एडवांटेज देखो, help in averting widespread hunger and famine. अब देखो क्या है, मान लो अगर खाना नहीं मिल पा रहा है, अवेलेबिलिटी तो है लेकिन अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं लोग, ठीक है, क्योंकि कीमत बहुत ज्यादा है, तो उसके चलते क्या होगा, वही वाली बात जो मैंने आपको बताई थी कि फूड ग्रेन्स तो होंगे, कम होंगे तो प्राइस बढ़ेगी, प्राइस बढ़ेगी, हर इंसान नहीं खरीद पाएगा, जो नहीं खरीद पाएगा वो स्टारवेशन की सिचुएशन में फंस जाएगा, भुखमरी, और उसके बाद में फेमाइन, ठीक है। तो क्या होता है कि अगर आपने पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम जैसा एक पूरा रोबस्ट मैकेनिज्म लगा के रखा है जो इंश्योर करता है कि आपके पास स्टॉक हो बफर स्टॉक में, और आप ये भी इंश्योर करते हो कि वो चैनलाइज हो जाए, लोगों तक पहुंच जाए, तो उसके चलते क्या होता है, this helps in averting widespread hunger and famine. तो भुखमरी, हंगर, फेमाइन, फेमाइन से जो परेशानी हो रही है, डेथ हो रही है, इन सारी चीजों को आप क्या कर सकते हो, इन सारी चीजों को आप ऐसे डॉज मार के निकल जाओगे आगे, ठीक है, क्योंकि आपने क्या कर लिया, आपने तैयारी कर ली है। तो this is one of the greatest advantage of public distribution system. I hope the concept is clear, ठीक। By supporting food, uh, food from surplus region of the country to the deficit one. और ये हंगर और, uh, फेमाइन को कैसे रोक सकते हैं हम, कैसे अवॉइड कर सकते हैं, तो हम क्या करते हैं कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम की मदद से, एफसीआई की मदद से बफर स्टॉक्स में स्टोर करते हैं फूड ग्रेन्स, जो कहां से आते हैं, सरप्लस रीजन से आते हैं, जहां खूब प्रोडक्शन हुआ हम वहां से, अ, फूड ग्रेन्स प्रोक्योर कर लेते हैं और जहां पे जरूरत है, जहां डेफिसिट एरियाज है वहां तक पहुंचा देते हैं। This is the second advantage. आया ना समझ में? तीन नंबर का क्वेश्चन है, लाइन लिखो एक्सप्लेन करो, लाइन लिखो एक्सप्लेन करो, या फिर सीधा यही लिख दो, पूरे नंबर लेके आओगे, बिलीव मी। आगे क्या है, minimum support price and procurement has contributed to an increase in food grain production and provided income security to farmers in certain region. ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज होगी क्या कि हमने देखा कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में जो प्रोक्योरमेंट होती है तो वो एमएसपी पे होती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस पे। एक बार फिर से बताऊं क्या मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या है, देखो तो आप फिक्स कर देते हो कि हाँ हम प्री अनाउंस्ड प्राइस रहता है कि आप वीट प्रोड्यूस करो, हम वीट के आपको इतने रुपए देंगे ही देंगे। तो किसानों को ये इंश्योर हो जाते हैं, किसान जितने भी फार्मर हैं तो farmers get insured of this कि हाँ उन्हें इस साल उनकी फसल के इतने पैसे मिलना तय है। तो minimum support price and procurement has contributed to an increase in food grains, ठीक है, प्रोडक्शन। तो अब दिख रहा है किसानों के यहाँ वीट पे हमें दो हजार रुपए मिलेगा, तो वो प्रोडक्शन को बढ़ाने की कोशिश करेंगे कि यार यहाँ सीधा दो हजार रुपए मिल रहा है, गवर्नमेंट सीधे दे रही है, ऐसा नहीं है कि ज्यादा प्रोडक्शन हो जाएगा तो उससे फसल की कीमत गिर जाएगी। अगर मान लो एमएसपी ना हो, समझना सिचुएशन बता रहा हूं, जैसे आप टेंथ क्लास में और ये फिनोमेना फिर पढ़ोगे तो क्या होता है कि प्रोडक्शन तो बहुत हो गया है, लेकिन ज्यादा प्रोडक्शन होने के कारण क्या होता है, वही वाली बात, सप्लाई ज्यादा हो गई, अब डिमांड कम है तो प्राइस गिरने लगती है। लेकिन सपोर्ट प्राइस जब मिल जाता है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस, तो प्राइस ऐसे गिरती नहीं है, प्रोडक्शन बढ़ता है उसी के साथ साथ में and provided income security to farmers in certain region, और इनकम सिक्योरिटी मिल जाती है कि फार्मर्स ने तय कर लिया यार इतना पैसा अपने पक गए, सौ क्विंटल प्रोड्यूस कर लो, दो लाख रुपए अपने पक गए वीट पे, ऐसा। तो उस तरह से क्या है, इनकम सिक्योरिटी, अ, मिल जाती है। उसके बाद में क्या मिल जाता है, फूड ग्रेन्स में प्रोडक्शन ज्यादा होने लगता है। ये सारे एडवांटेजेस होते हैं पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के। तो ये डायरेक्टली और इनडायरेक्टली आपको एडवांटेजेस मैंने समझा है। आया ना समझ में? तीन मार्क्स में क्वेश्चन आएगा, ये तीनों पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना है और ऐसे ही लिखना है। अब ये तो एडवांटेज हो गए। अब सवाल यह आता है कि सब, आ, मतलब हर सिक्के के दो पहलू होते हैं ना, तो यहाँ पे हमने एक पहलू देखा पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का। ये नहीं कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन खराब है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम अच्छा है, ये एडवांटेजेस भी देखे, लेकिन कुछ चैलेंजेस को भी फेस कर रहा है, मतलब कुछ उसके सामने कठिनाइयां भी हैं, कुछ हर्डल्स भी है, और हर्डल्स के ऊपर से तो कूदना पड़ेगा। तो हर्डल्स क्या है वो देखेंगे। However the public distribution system has faced severe criticism on several grounds, ठीक है। तो बहुत सारे हमारे जो कह सकते हैं पॉलिसी मेकर्स हैं या फिर बहुत सारे क्रिटिक्स जो हैं वो तो उस चीज को क्रिटिसाइज करते हैं कि पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में ये दिक्कत है, ये परेशानियां हैं, ये चैलेंजेस हैं। तो what are those challenges, this we are going to study in next video lecture, ठीक है। अगले वीडियो लेक्चर में हम क्या करने वाले हैं, इन सारे चैलेंजेस को डिस्कस करने वाले हैं कि what are the multiple challenges which are which are public distribution system is facing. I hope सारे कंसेप्ट यहां तक क्लियर हैं।
किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे challenges faced by public distribution system. Public distribution system क्या चीज है ये? तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम सिंपल सी बात है, समझाता है जो हमने अभी पिछले वीडियो तक देखा, उसमें हमने एडवांटेजेस भी देख लिए। अब हमें देखना है कि ये जो सिस्टम पूरा बना है पॉवर्टी एलिवेशन के लिए या फिर कह सकते हैं फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए, तो इस सिस्टम में क्या चैलेंजेस हैं, किन परेशानियों से जूझ रहा है ये सिस्टम पूरा। तो अब वही चीज को हम क्या करने वाले हैं, डिस्कस करने वाले हैं इस पूरे वीडियो लेक्चर में। तो instances of hunger are prevalent despite the overflowing granaries. देखो पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया था एडवांटेजेस क्या है या फिर अचीवमेंट्स क्या है, उसके सिंपल पॉइंट्स देख लिए हमने। वैसे ही अब आपको यहाँ पे पॉइंट्स ध्यान रखना है क्योंकि क्वेश्चन डायरेक्ट ही आता है, what are the disadvantages of public distribution system, what are the challenges faced by public distribution system. तो क्वेश्चन ऐसे ही आने वाला है, ठीक। अब देखो क्या है, तो instances of hunger are prevalent despite overflowing granaries. Overflowing granaries क्या होता है समझाता हूं मैं आपको। बफर स्टॉक जो क्रिएट किया है तो कहां रखेंगे लोग, अपने जेबों में नहीं रखेंगे फसल, कहां रखेंगे, ग्रेनरीज में स्टोर करेंगे। अब बफर स्टॉक में जो ग्रेनरीज में स्टोर किया है आपने ग्रेन, तो वो क्या हो रहा है, कहीं कहीं पे तो बारिश हो रही तो सड़ रहा है खाना, ठीक है, फूड ग्रेन्स आपने क्या कर दिया, पूरा खराब कर दिया, वहां पे वेस्टेज है। और कहीं कहीं क्या देख रहे हैं हम कि लोग अभी भी भूखे हुए, ठीक है। तो जैसे अब जो पुअरेस्ट स्टेट्स हैं, जैसे उड़ीसा देखा जाए, झारखंड, तो यहाँ पे जो पुअरेस्ट डिस्ट्रिक्ट्स है, तो यहाँ पे आज भी हंगर है, यहाँ पे आज भी लोग भूखे, दो वक्त का खाना नहीं मिल रहा है। और वहीं पे हमने ग्रेनरीज में बड़ा सा बहुत सारा स्टॉक इकट्ठा कर लिया है, ठीक है, ढेर लगा लिया है और वो वेस्ट हो रहा है, ठीक है। तो एक ये क्या है, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन, मतलब इस प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं कर पाई तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम उतनी इफेक्टिव नहीं है। क्लियर। आगे क्या है, there is a general consensus that high level of buffer stocks of food grain is very undesirable and can be wasteful, ठीक है। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि एक जनरल कंसेंसस बन, बन गई है या फिर लोगों ने समझ लिया है क्या कि high level of buffer stocks, आपने बहुत सारा जो बफर स्टॉक स्टोर किया है ग्रेनरीज में, ये क्या है, उतना जरूरी नहीं कि आप इतना ज्यादा बफर स्टॉक, अभी सिचुएशन देखें तो हम तीन साल पांच साल तक का बफर स्टॉक बना के रखते हैं कि देश में पांच साल तक लोग खाते रहें, कुछ भी प्रोड्यूस नहीं करो, इतना हमने स्टोर करके रख लिया। आया समझ में? तो इतना सारा आपने स्टोर किया तो इतनी जरूरत नहीं है, अनडिजायरेबल है, वेस्टफुल हो सकता है। कैसे, तो वो समझाता हूं। देखो एग्जाम्पल 2014 में जो स्टॉक था, stock of wheat and rice, ठीक है, फूड कॉर्पोरेशन इंडिया के पास में जो वीट और राइस का स्टॉक था 2014 में, it was 65.3 million tons, which was much more than the minimum buffer norms. तो जो मिनिमम चाहिए रहता था हमने उससे कई गुना ज्यादा स्टोर कर लिया, ठीक है। अब कई गुना ज्यादा स्टोर कर लिया तो आप बोलोगे आप प्रोड्यूस किया तो स्टोर करने में क्या बुराई है, लेकिन वहां पे खर्चा बढ़ रहा है ना गवर्नमेंट का खर्चा। जैसे क्या है, the storage of massive food stock has been responsible for high carrying cost, ठीक है। अब जो आपको कैरी करना है एक जगह से दूसरी जगह, जो मेंटेन करना है, उसे जो स्टोर करना है तो वो कॉस्ट बढ़ गई बहुत ज्यादा, ठीक है, हाई कैरिंग कॉस्ट हो गया। उसके बाद में in addition to wastage and deterioration in grain quality, ठीक है, ग्रेन क्वालिटी जो है आपकी तो वो क्या होते जा रही है, वो खराब होते जा रही है ग्रेन क्वालिटी। ये भी एक इंपॉर्टेंट चीज हो गई, ग्रेन क्वालिटी आपकी खराब होते जा रही है, क्यों? क्योंकि आपने इतना पुराना पुराना स्टोर करके रखा है। तो जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए आप बफर स्टॉक बना रहे हो वो अनडिजायरेबल और वेस्टफुल साबित हो रहा है एक समय पे, ठीक है। ये दो पॉइंट्स हो गए हमारे। और अगर क्वेश्चन ऐसे ही आता है कि why the high level of buffer stocks of food grains is very undesirable and wasteful, explain, तो आप ये पॉइंट्स एक्सप्लेन कर सकते हो कि आप बहुत ज्यादा स्टॉक, रिक्वायर्ड स्टॉक से ज्यादा, बफर नॉर्म से ज्यादा स्टोर कर रहे हो, फिर अगली चीज क्या हो रही है कि वो वेस्टेज हो रहा है सारा का सारा खाना, ठीक है। The procurement of food grains at MSP is concentrated in few prosperous region. ये चीज भी समझना, इस पॉइंट को समझ जाओगे तो एक अलग पिक्चर समझ में आ जाएगी तुम्हें। पूरी रीजनल डाइवर्सिटी जो हम पढ़ते हैं कि रीजनल डाइवर्सिटी या फिर डिस्पैरिटी जो होती है कि कुछ स्टेट्स अमीर है कुछ स्टेट्स गरीब क्यों है, तो देखो क्या होता है कि पंजाब हरियाणा ये जैसे स्टेट है, Punjab Haryana western Uttar Pradesh Andhra Pradesh and to a lesser extent West Bengal, ये स्टेट्स, स्टेट्स में क्या हो रहा है, एमएसपी के कारण, एमएसपी के कारण खूब प्रोड्यूस हो रहे हैं वीट और राइस। वीट और राइस यहां प्रोड्यूस हो रहा है क्यों? क्योंकि यहां पे सॉइल फर्टाइल है, वाटर अवेलेबिलिटी है और यहाँ के फार्मर्स जो उनके पास जमीन है। तो ये एरियाज क्या हो जाएंगे, ये एरियाज रिच हो जाएंगे, ठीक है। और दूसरे एरियाज जो हैं, ठीक, जो नहीं है, जिनके पास में सारी फैसिलिटीज जो पंजाब हरियाणा के पास में सॉइल और वाटर की, तो वो स्टेट्स अपने पास इतना कुछ ग्रो नहीं कर पाएंगे। फिर क्या होगा, यहाँ के लोग अमीर हो गए, कुछ स्टेट्स के लोग गरीब रह जाएंगे। तो इस कारण से क्या हो रहा है कि प्रोक्योरमेंट कुछ ही एरियाज तक सीमित है, जिसके चलते रीजनल डिस्पैरिटी तो हो रही है, साथ ही साथ में change in the cropping pattern भी देखने को मिल रहा है। Change in the cropping pattern क्या होता है कि क्रॉपिंग पैटर्न में ऐसे चेंज देखने को मिल रहा है कि किसानों को साफ दिख रहा है कि यार वीट और राइस बफर स्टॉक में स्टोर करने के लिए गवर्नमेंट परचेस कर लेती है, मिनिमम सपोर्ट प्राइस भी दे देती है। तो किसान क्या करेंगे कि वीट और राइस ही प्रोड्यूस करेंगे खूब। लेकिन अब ऐसा थोड़ी ना कि आप वीट और राइस भी जिंदा रह जाओगे, आपको पल्सेस भी लगेंगी, आपको तरह तरह की दूसरी क्रॉप्स भी लगेंगी, लेकिन अब वो कोई प्रोड्यूस नहीं करना चाह रहा है, क्यों? क्योंकि उस पर मिनिमम सपोर्ट प्राइस नहीं है। आया समझ में? तो ये मिनिमम सपोर्ट प्राइस के चक्कर में क्रॉपिंग पैटर्न चेंज हो गया है। तो हम क्या कर रहे हैं, वीट और राइस तो खूब प्रोड्यूस कर लिया, बफर स्टॉक्स को फुल कर दिया हमने, ग्रेनरीज को फुल कर दिया, लेकिन हमें पल्सेस के लिए दूसरे देशों से उधार लेना पड़ रहा है, हमें दूसरी क्रॉप्स के लिए दूसरे देशों से उधार लेना पड़ रहा है, जो कि पहले नहीं करते थे। लेकिन एमएसपी के आने के बाद में पूरा क्रॉपिंग पैटर्न बदल गया, तो वो दिक्कत क्रिएट कर रहा है, ठीक है। ये प्रॉब्लम्स है सारी, इन प्रॉब्लम्स की इंटेंसिटी समझो। The intense utilization of water in the cultivation of rice has also led to environmental, environmental degradation and fall in water level. अब जैसे वीट और राइस देखोगे आप तो these crops are the water intensive crops, इन पे मिनिमम सपोर्ट प्राइस जरूर मिल जाएगा आपको, लेकिन ये क्रॉप्स पानी भी कितना कंज्यूम करेगी, मानते हो इस चीज को? अब जब पानी भी बहुत ज्यादा कंज्यूम करेगी तो आप ग्राउंड वाटर पूरा का पूरा क्या कर लोगे, पंप आउट कर लोगे। इसके चलते क्या होता है कि इन्वायरमेंटल डिग्रेडेशन हो रहा है, ठीक है, fall in the water level, water level में आपको एक क्या फॉल देखने को मिल रही है। तो ये सारे चैलेंजेस हैं।
किस चीज के चैलेंजेस है ये सारे चैलेंजेस जो एक्सप्लेन करते हैं, जो समझाते हैं कि इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स कितनी क्रिएट हो रही है हमें, कब इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स हमें कितनी क्रिएट हो रही है जब हम इस तरह से क्या पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को भरने के लिए इंटेंसिव एग्रीकल्चर के ऊपर डिपेंड हो रहे हैं तो। ठीक है, आगे क्या है, PDS dealers are sometimes found resorting to malpractices. अब समझो इस चीज को, ये क्वेश्चन ऐसा है कि आपसे डायरेक्ट पूछ लिया challenges faced by public distribution system, तो वन टू थ्री ये पॉइंट्स तो हैं ही हमारे पास में, साथ ही साथ में अंदर से भी क्वेश्चन बन के आएंगे। जैसे एक क्वेश्चन ये बन जाएगा कि अनडिजायरेबल और वेस्टफुल क्यों है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन में, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में जब आप बफर स्टॉक्स को बहुत ज्यादा भरते हो तो वो अनडिजायरेबल क्यों है, तो ये पॉइंट्स हो गए। वैसे ही क्वेश्चन ऐसा भी आ सकता है कि पीडीएस डीलर्स जो हैं ये sometimes they are found to resorting malpractices, वो गलत गलत तरीकों से क्या कर रहे हैं, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम को चला रहे हैं, ऐसा क्यों है, तो वो पॉइंट यहां पे लिखेंगे। और in general challenges faced by public distribution system में भी एक पॉइंट आपका ये बन सकता है कि PDS dealers are found resorting to the malpractices. ठीक है, क्या करते हैं देखो, गलत काम क्या करते हैं ये लोग। अब जैसे गवर्नमेंट ने ये तो बोल दिया कि हाँ एफसीआई सारी चीजें मेंटेन करेगी, लेकिन एफसीआई को लोगों को तो अपने पास इंक्लूड करना पड़ेगा। तो अब वहां पे वीट बांटना ही है, तो ऐसा थोड़ी ना कि कलेक्टर खुद जाके वीट बांटेगा, लाओ भैया तुम्हारे राशन कार्ड की एंट्री कर दूं मैं, ऐसा नहीं होगा। तो वहां पे क्या होता है, आप लोकल लेवल पे से लीडर्स को, लोकल वर्कर्स को हायर कर लेते हो। अब ये लोकल वर्कर्स क्या करते हैं, तो उनका कोई रिश्तेदार है तो उसको ज्यादा दे दिया, इसको कम दे दिया, ठीक है, डाइवर्ट कर दिया। तो देखो वही सारी दिक्कतें हैं। Selling poor quality grains at ration shop, क्या होता है कि अच्छी क्वालिटी का तो वो मार्केट में बेच देंगे और खराब क्वालिटी का खरीद के लिए आएंगे और वो राशन शॉप से बेच दिया करेंगे। तो एक ये पीडीएस डीलर्स इस तरह का गलत काम करते हैं। Irregular opening of the shops, कभी खुल रही है कभी बंद है, ये सारी दिक्कतें हो जाती है। Ration shops regularly have unsold stocks of poor quality grains left, ठीक है। तो क्या होता है, राशन शॉप्स के पास में अनसोल्ड क्वालिटी का जो uh, एक सेकंड फिर से, ठीक है, ration shops regularly have unsold stocks of poor quality grains left. हाँ, तो जो अच्छी क्वालिटी का नहीं होता, मान लीजिए मेरे पास राशन कार्ड है, मैं लेने गया, मैंने क्या देखा, मैंने देखा कि यार जो दे रहे हैं ये, तो इन्होंने पहले ही अच्छी क्वालिटी का तो मार्केट में बेच के पुअर क्वालिटी का खरीद लिया और वो बेच रहे हैं। मैं बोलूंगा कि नहीं मुझे खरीदना ही नहीं, मैं मार्केट से खरीद लूंगा। तो अब क्या होता है कि जो पुअर क्वालिटी का ग्रेन इन्होंने रखा था तो वो बिकता ही नहीं है कभी राशन शॉप से। तो एक दिक्कत ये भी हो जाती है, वो ढेर लगते जाएगा, बहुत सारा हो जाएगा, ठीक है, हिप लग जाएगा उसका पूरा, फिर उसके बाद में वो चूहे खा रहे हैं, ये सारी दिक्कतें होती है। तो ये इस तरह से वेस्टेज बहुत हो रहा है पीडीएस में, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के सामने एक ये बड़ा चैलेंज है। अगली, the three types of cards and the range of prices created the problem. सवाल कैसे प्रॉब्लम क्रिएट करी बताओ, देखो मैं समझाता हूं। हमने क्या देखा, टीपीडीएस जो था, टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, तो उसमें उन्होंने कैटेगराइज कर दिया poorest of the poor, above poverty line, below poverty line, ये सारी चीजें। तो अब क्या होगा कि तीन तरह के कार्ड बना दिए और तीनों के अलग अलग प्राइस रेंज रख दिए। तो अबव पॉवर्टी लाइन वाला इंसान क्या सोचता है कि यार क्वालिटी भी उतनी अच्छी नहीं दे रहे हैं, पैसे भी मार्केट से कुछ ही तो कम ले रहे हैं, तो इससे अच्छा थोड़ा और पैसा मिला के मैं मार्केट से खरीद लूं।
तो वो जो डिवीजन हुआ उस डिवीजन ने और क्या कर दिए, प्रॉब्लम क्रिएट कर दी है। तो ये सारे चैलेंजेस हैं, these are the challenges faced by public distribution system. सीधे क्वेश्चन आएगा आपको, सीधे आंसर लिखना है, सारा पॉइंट वाइज अरेंज करके दिया है। I hope ये कंटेंट जो है फ्रूटफुल रहा होगा। किसी प्रकार के डाउट हैं तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much. Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो लेक्चर में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो लेक्चर में हम पढ़ेंगे role of cooperative in food security. Cooperative societies जो हैं उनका क्या रोल है फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने में। अभी तक हमने देखा कि गवर्नमेंट जो है, ठीक है, तो अभी तक हमने देखा कि गवर्नमेंट क्या कर रही है, गवर्नमेंट अपने एंड पे इनिशिएटिव्स ले रही है ताकि वो फूड सिक्योरिटी को इंश्योर कर सके। अब हम देखने वाले हैं कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज ने भी क्या फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करने में एक आ, कुछ कह सकते हैं कि कुछ एस्टेब्लिशमेंट देखने को मिली है उनकी, या फिर उन्होंने क्या कंट्रीब्यूट किया है, उस चीज को हम समझने वाले हैं। यहां पे आप अगर कंसेप्ट को समझेंगे ना तो बहुत मजा आने वाला है। देखो क्या होता है कि the cooperative societies societies set up shops to sell low price goods to poor people. अब मुझे पता है कि आपके मन में सबसे पहला डाउट आया होगा कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज है क्या। तो वैसे तो छोटी क्लासेस में आपने पढ़ा है, लेकिन एक बार फिर से उसे रिकैप करते हैं हम कि जब लोग एक साथ आते हैं, कोऑपरेट करते हैं और वो किसी प्रकार की किसी इंस्टीट्यूशन को आगे बढ़ाते हैं तो वो कोऑपरेटिव सोसाइटी बन गई है। तो जब इस प्रकार से जब लोग आपस में मिलकर अगर उन्होंने कुछ किया है तो वो कोऑपरेटिव सोसाइटी का काम हो गया। रजिस्टर्ड ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं, लेकिन यहाँ पे लोग ही जो मेंबर्स हैं वही ओनर्स होते हैं। जैसे एग्जांपल के लिए देता हूं मैं आपको, तो अलग-अलग आप क्या देखेंगे, मिल्क प्रोड्यूसिंग यूनिट्स देखेंगे, जैसे सांची हो गया, अमूल हो गया, ठीक है, सौरभ हो गया। तो अलग-अलग एरिया में अलग-अलग, अब आपके एरिया में पता कौन सा चलता है नहीं चलता है, लेकिन अमूल को सभी जानते हैं। तो ये क्या हो गया, कोऑपरेटिव है। यहाँ लोग जो, जो मिल्क सप्लाई कर रहे हैं, जो फार्मर्स, उन्हें अपनी सप्लाई के हिसाब से पैसा मिल जाता। तो ये कोऑपरेटिव में जो आ, कह सकते हैं मेंबर्स हैं, जो सप्लायर्स हैं, वही उसके ओनर भी होते हैं इस तरह से, ठीक है। तो कोऑपरेटिव सोसाइटीज ने बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया, उन्होंने शॉप्स लगाई हैं ताकि क्या हो कि सस्ते दामों पे गरीब लोगों तक क्या पहुंचाया जा सके, खाना पहुंचाया जा सके, फूड सिक्योरिटी को इंश्योर किया जा सके। तो क्या क्या अचीवमेंट्स है देखो इन तमिलनाडु। अब यहां पे क्वेश्चन आपको सीधा ये आता है, what is what is the role played by cooperative societies in ensuring food security, ऐसा क्वेश्चन डायरेक्ट आने वाला है। तो क्या क्या चीजें हैं in Tamil Nadu, around 94% are being run by cooperative. तो 94% ऑफ पीडीएस शॉप्स जो रहती है, ठीक है। तो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन शॉप्स जो है, अधिकतर हम देखते हैं क्या है कि प्राइवेट वेंडर्स को ऑर्डर दे दिए जाते थे, लेकिन तमिलनाडु में क्या हो रहा है, तमिलनाडु में 94% जो पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन शॉप्स हैं they are being run by cooperative societies. लोग जनता में अनाज बांटना है, जनता ही बांट ले, ठीक है। तो ये कंसेप्ट अच्छा है, उसने काफी हद तक एक देख सकते हैं कि इसका जो सक्सेस रेशियो है वो काफी ठीक रहा है, काफी सही रहा है। फिर क्या है, in Delhi Mother Dairy is making strides in provision of milk and vegetables to the consumer. Delhi में अगर आप देखेंगे, दिल्ली वाले कितने स्टूडेंट्स हैं मेरे, ठीक है, वो बताएंगे कमेंट सेक्शन में। तो मदर डेयरी एक अचीवमेंट है दिल्ली में। मदर डेयरी ने जितने एफर्ट्स लगाए, एक कोऑपरेटिव सोसाइटी है, जिस मदर डेयरी की मदद से जितना दूध और जितनी वेजिटेबल्स मिल पा रही लोगों को, शायद वो कोई प्राइवेट वेंडर अगर देता तो वो शायद महँगा देता या फिर इतने अच्छी तरह से लोगों तक नहीं पहुँचा पाता। ठीक है, क्या रियलिटी है वो दिल्ली वाले स्टूडेंट्स और बताएँगे। तो उस तरह से एक ही एग्जाम्पल होता है कि कोऑपरेटिव सोसाइटीज काफी हद तक फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने में क्या करती है, आपकी मदद करती है। फिर Amul is another success story of cooperatives in milk and milk products from Gujarat. तो अगर मिल्क की बात की जाए और मिल्क प्रोडक्ट्स की बात की जाए तो अमूल एक अपने आप में स्टैंड अलोन टॉपिक है, ठीक है, एक स्टैंड अलोन नाम है, ऐसा देख सकते हैं हम इसे, ठीक है, क्योंकि आप देखोगे तो pan Indian pan Indian identity है अमूल की, ठीक है, पूरे इंडिया में फैला हुआ है अमूल। और कोऑपरेटिव सोसाइटी एक मेन चीज तो ये है, ठीक है, एक कोऑपरेटिव इंडस्ट्री है जहां पे सारे उसके जो मेंबर्स हैं वही मिलके उसे आगे खींच के ले जा रहे हैं। इस तरह से मिल्क और मिल्क प्रोडक्ट्स में इस चीज को फूड सिक्योरिटी को इंश्योर करने के लिए अमूल का एक बड़ा नाम है। व्हाइट रेवोल्यूशन की जो बात की जाती है तो वो अमूल के बाद ही आया है कि मतलब पूरे देश में क्या है, मिल्क प्रोडक्शन बढ़ा है, आ, कह सकते हैं हमारी डाइट जो है तो वो डाइवर्सिफाई हुई अमूल के आने के बाद से, अमूल के इनिशिएटिव के बाद से। तो ये कुछ स्टेप्स हो गई जो बताती है, या फिर ये कुछ एग्जांपल्स हो गए which explains the role of cooperative in food security. Clear? अब आगे और अगर हम देखें तो in Maharashtra Academy of Development Science, ठीक है, in Maharashtra Academy of Development Science has facilitated a network of NGOs for setting up grain banks in different region. तो ये भी एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि महाराष्ट्र में भी क्या होता है, आ, एक कोऑपरेटिव जैसे एनजीओ होते हैं, नॉन गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस जानते हैं आप, जो गवर्नमेंट की ऑर्गेनाइजेशंस नहीं है लेकिन वो किसी ना किसी चीज के लिए काम कर रही है। अब वो अलग अलग कोई फूड सिक्योरिटी इंश्योर करने के लिए, कोई ओल्ड एज पीपल जो है उनके उनके लिए काम कर रही है, कोई बच्चों के लिए काम कर रही है, तो ऐसा अलग अलग एनजीओ होते हैं। तो महाराष्ट्र में जितने भी एनजीओ हैं उन एनजीओ की मदद से Academy of Development Science, ADS क्या है, ये एक स्कॉलरली फील्ड के जितने भी लोग होते हैं, मतलब जो भी स्कॉलरली फील्ड यानी कहा जाए तो कह सकते हैं जो थिंकर्स हो गए, जो सोशल साइंटिस्ट हो गए, तो इन लोगों ने क्या किया, इन लोगों ने ऑर्गेनाइजेशन बनाई Academy of Development Science, Pune based है। तो ये अकेडमी एनजीओ के साथ में कोऑर्डिनेट करती है, एनजीओ के साथ में मिलकर क्या करती है, जगह जगह ग्रेन बैंक्स को स्टैब्लिश करती है डिफरेंट रीजन्स में। ग्रेन बैंक्स क्या होता है, तो मतलब वहां पे अनाज स्टोर किया ताकि किसी गरीब को जब जरूरत हो तो वो सही दामों में वहां से खरीद सके। तो ये क्या बोल सकते हैं, अवेलेबिलिटी वाले डायमेंशन पे काम करती है फूड सिक्योरिटी के। तो उस तरह से ये एग्जांपल है कि हाँ cooperative societies food security ensure कर सकती है। स्पेसिफिक क्वेश्चन आ जाता है अगर कि अकेडमी ऑफ डेवलपमेंट साइंस क्या काम करती है, तो इट ऑर्गेनाइज, ठीक है, organise training and capacity building. तो ट्रेनिंग एंड कैपेसिटी बिल्डिंग मतलब लोगों को ट्रेन करती है, उनकी कैपेसिटी को बिल्डअप करती है कि हाँ फूड सिक्योरिटी को कैसे इंश्योर करोगे आप। आगे efforts to set up grain banks with the help of NGO, तो एनजीओ की मदद से ग्रेन बैंक्स को स्टैब्लिश करने में इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है एडीएस, ठीक। फिर क्या है, influences the government's policy on food security. तो गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है कि कितना फूड ग्रेन्स स्टोर करना है नहीं करना है, तो गवर्नमेंट को बताती है, गाइड करती है एडीएस। तो ये सारे काम होते हैं कोऑपरेटिव्स के थ्रू। और हमारा जो टॉपिक है तो हमें उससे रिलेट करना है कि हाँ कोऑपरेटिव्स एक इंपॉर्टेंट, एक वाइटल रोल प्ले कर सकती है Food security इंश्योर करने में। I hope यहां तक चीजें क्लियर है और इसके बाद कुछ नहीं है अब, मतलब चैप्टर होता है हमारा कंप्लीट। ठीक है, तो थ्योरी पार्ट पे चैप्टर पूरा कंप्लीट हो गया, सारे टॉपिक्स, सब टॉपिक्स, हर चीज को हमने स्पेसिफिकली क्या किया, हर चीज को हमने स्पेसिफिकली डील किया है। क्लियर है? तो उस सेंस में आपको ध्यान रखना है कि आपको जहां पे जिस भी टॉपिक में डाउट है इस चैप्टर में, टॉपिक डालो, Magnet Brains लिखो, आगे सर्च करो, तो आपको क्या होगा, उस टॉपिक पे क्लैरिटी मिल जाएगी। एग्जाम टाइम में आप इस तरह से और पढ़ सकते हैं अच्छे से। क्लियर है? तो इन चीजों पे विशेष ध्यान दिया जाए। आगे अगली चीज क्या है? आगे अगली चीज ये है कि चैप्टर कंप्लीट होता है तो आप इसी तरह से सेलिब्रेट करेंगे। किसी प्रकार का डाउट है तो feel free to ask in comment section. Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.